गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं भाई आप लोग? यस यार, आज एक बिल्कुल नए चैप्टर के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम तो आपको पता ही है यार, क्योंकि आप लोग neetveda के साथ जुड़ चुके हैं और सीक्वेंस आपको एनसीईआरटी की भी पता है, तो एनसीईआरटी की सीक्वेंस ही तो हम लोगों ने फॉलो कर रखी है। Rakesh Kamila good evening, good evening. Ankishita board, Akshay, Akanksha Borde hello बेटा। Medha good evening. Karan Chauhan good evening. Ravnoor good evening. Khushboo Rani good evening. Gayatri Balkate good evening. Vivek Kumar good evening. Kashif Ali hello. Shaili Patil good evening. चलिए बच्चों, मैं आपको बहुत तेजी से, रिमी साहा गुड इवनिंग। तो यहां पे यार हमारा बहुत लिमिटेड टाइम होता है, तो यार यहां पे मुझे लगता नहीं है कि मैं आपका टाइम खराब करूं। एक काम करते हैं, बस स्टार्ट करते हैं सेशन यार, है ना। तो सेशन में बच्चों आज के हमारे पास क्या है आपके लिए यार, तो यार यहां पे तो ये मतलब इंट्रोडक्शन देने का एक बस कुछ ये मान लीजिए, क्योंकि हर सेक्शन में कुछ ना कुछ बच्चे नए जुड़ते हैं, तो उनके लिए यार मैं नया ही हूं। हाँ, जो लोग रेगुलर हैं उनको तो पता ही यार कि मेरा नाम क्या है या फिर मेरे क्रेडेंशियल्स क्या हैं बेसिकली। तो यार मैं Asif Tyagi, master teacher zoology, MSc zoology, MPhil, NET qualified, 25 year से भी ज्यादा का experience है, 20-30 हजार बच्चों को पढ़ा चुका हूं, ऑल इंडिया रैंक 1 से लेके और फिर ये इनडेफिनिट नंबर ऑफ बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है। और उसमें यार मेरा एफर्ट बहुत कम है, बच्चों का खुद का एफर्ट ज्यादा है। जो लोग मेरी क्लास कर रहे हैं, जैसे आप ही कर रहे हैं, तो उसमें यार ये कि आपका इनपुट इंपॉर्टेंट है। मैं उल्टा भी लटक जाऊं, अगर आप लोग हाथ खड़ा कर देंगे नहीं पढ़ना तो मैं नहीं पढ़ा सकता आपको। चलिए खैर, यहां पे ये शेड्यूल दे रखा है हमारा कुछ। अब इसमें ये अगर आगे आए हम लोग तो बताते हैं कि कैसे कैसे है। ये body fluid and circulation का इंट्रोडक्शन, एंड यहां पे बच्चों session design by Malvika Soni, and यहां पे circulatory system का इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है। थोड़ा सा body fluid and circulation के नाम से चैप्टर है ना, तो बेसिकली हमने अभी दो चैप्टर कवर करे हैं। एक हमने डाइजेशन कंप्लीट किया है। डाइजेशन में न्यूट्रिशन का आपको पर्पस बताया था कि भैया किस चीज के लिए, कि जिससे हमें यार फूड मिले, हाँ, या तो हम सिंथेसाइज करेंगे, हम ऑब्टेन करेंगे, उसको डाइजेस्ट करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे, एसिमिलेट करेंगे, जिससे कि हमारी ग्रोथ हो पाए, हमें एनर्जी मिल पाए, या फिर वेयर एंड टीयर के लिए हमारा काम आएगा। रेस्पिरेशन में हमने ये बताया था कि जो भी फूड मटेरियल है वो फ्यूल की तरह काम करता है, हम उसको ऑक्सीडाइज कैसे करते हैं, हम यार ऑक्सीजन कैसे पहुंचाते पहुंचाते हैं सेल्स तक, या फिर CO2 कैसे निकालते हैं, वो सारे स्टेप्स हम लोग रेस्पिरेशन में डिस्कस कर चुके हैं। अब circulatory system जो है ये भी हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है, बहुत ईजी है ये चैप्टर यार, ये चैप्टर बहुत ईजी है।
और इस चैप्टर में यार ये देखिए कि यार अगर हम लोग किसी भी एनिमल की बात करें तो मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए यार अगर हमें यार के कहीं ना कहीं से खाना बॉडी की डिफरेंट सेल तक पहुंचाना है, लंग्स से ऑक्सीजन बॉडी की सेल्स तक पहुंचाना है, बॉडी की डिफरेंट सेल से CO2 को लंग्स तक लेके आना है, या फिर यूरिया लिवर में बनता है, यूरिया को लिवर से किडनी तक लेके जाना है फिल्टर करने के लिए, या फिर हमारी बॉडी में डिफरेंट लोकेशन के ऊपर हार्मोन सिक्रीट होते हैं उनको टारगेट तक लेके जाना है, ये सब काम कौन करता है? ये सब काम हमारे बॉडी के फ्लूइड करते हैं। हम अपनी बात करें तो हमारे बॉडी के फ्लूइड में एक तो ब्लड आ जाता है, एक लिम्फ आ जाता है। उन्हीं सबको यहां पे एक एक करके डिस्कस करेंगे। यहां लिखा है देखिए, circulation of body fluid is the movement of body fluid inside the animal from one place to another place. ठीक है, अब यहां पे सिंपल ऑर्गेनिज्म की अगर बात करें तो वहां पे यार क्या है कि बेसिकली वाटर है जो इस सर्कुलेशन में हेल्प करता है। अगर मैं आपको स्पॉन्जेस की बात करूं तो स्पॉन्जेस में अंदर भी पानी भरा होता है, बाहर भी पानी होता है। तो खाना अंदर लेके आने का काम किसका? वाटर करंट का। ऑक्सीजन अंदर लेके आने का काम किसका? वाटर करंट का। स्पॉन्ज के अंदर से वेस्ट को बाहर निकालने का काम किसका? वो भी वाटर करंट का। तो वहां पे आपको बताया कि वाटर कैनाल सिस्टम होता है अगर हम लोग स्पॉन्जेस की बात करते हैं। नेक्स्ट फाइलम आता है हमारे पास निडेरिया। अगर निडेरिया की बात करते हैं तो वहां पे भी एक कैविटी होती है, उसको हम लोग सीलेंट्रॉन बोलते हैं या फिर गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी बोलते हैं। और गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में भी अंदर पानी भरा होता है। अगर हाइड्रा की बात कर रहे हैं या स्पॉन्जेस की बात करते हैं तो वहां पे भी कुछ ऐसा ही। चलिए यहां पे यार एक फिगर तो बनती है यार समझाने के लिए। फिगर में आप ये समझिए कि अगर हमने यार ये फिगर आपको बताई यार, इस फिगर को आप लोग पहचान जाओगे, ये कोई स्पॉन्ज है। और अगर स्पॉन्ज आपको पता है तो यार बॉडी में पोर्स होते हैं, उनको हम ऑस्टिया बोलते हैं। ऑस्टिया के थ्रू पानी स्पॉन्जोसील में आएगा, यहां पे ऑस्टिया है, ऑस्टिया के थ्रू पानी आएगा स्पॉन्जोसील में और स्पॉन्जोसील से फिर निकल जाएगा बाहर। अब यहां अंदर भी पानी भरा हुआ है, ये अंदर भी पानी भरा हुआ है और बाहर भी पानी भरा हुआ है, तो सारा एक्सचेंज जो है किसके थ्रू हो रहा है? यहां पे वाटर के थ्रू हो रहा है। And the system is called water canal system. अगर हम लोग इस एनिमल की बात करें, इस एनल, इस एनिमल को भी आप लोग फिगर से पहचान जाओगे। इस एनिमल का नाम है भाई हाइड्रा। अगर ये हाइड्रा की बात करते हैं तो यहां पे यार इसमें गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी है और इस कैविटी के अंदर भी यहां पे यार पानी ही भरा होता है बच्चों। यहां पे एक और बात है यार, यहां पे एक ओपनिंग है, इस ओपनिंग का नाम होता है माउथ। अब ये इंजेक्शन का भी काम करता है, पानी या खाना इसके थ्रू ही अंदर आएगा और इसके थ्रू ही बाहर निकलेगा। मतलब ये माउथ वाला काम भी करेगा, ये एनएस वाला काम भी करेगा, अंदर भी पानी भरा हुआ है, चारों तरफ भी पानी है और मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम यहां पे भी पानी का है। ठीक, टीनोफोरा एक नेक्स्ट फाइलम आता है, वहां पे भी कुछ पानी ही है जो मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करता है। अगर हम लोग प्लेटिहेल्मिन्थ्स या एस्केलमिन्थ्स की बात करते हैं तो वहां पे parenchymatous circulation and body cavity circulation होता है, लेकिन एनसीईआरटी अब स्किप करती है उसको।
तो एनसीईआरटी यार एक्सप्लेन किसको करती है यार? एनसीईआरटी के हिसाब से अगर हम आपको इलेबोरेट करें यार, तो फिर आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ये समझिए कि हमारे पास एक सिस्टम होता है, उसको बोलते हैं हम लोग ये blood vascular system. BVC stand for blood vascular system. Blood vascular system को हम और क्या बोलते हैं, सीवीएस भी बोलते हैं। सीवीएस का मतलब होता है cardiovascular system, blood vascular system या फिर कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। अब यहां पे ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में एक बात और समझिए, एक नाम अगर मैं आपको ये लिख के दूं विलियम हार्वे, तो विलियम हार्वे को कंसीडर किया जाता है father of blood vascular system, या फिर इनको हम ये मानते हैं फादर ऑफ एंजियोलॉजी। अब यहां पे एक और नया नाम आ गया बच्चों आप लोगों के लिए, एंजियो वर्ड ब्लड वेसल्स के लिए आता है, तो एंजियोलॉजी का मतलब होता है study of blood vascular system. और सबसे पहले blood vascular system William Harvey ने डिस्कवर किया था, इसीलिए विलियम हार्वे को हम लोग फादर ऑफ एंजियोलॉजी मानते हैं। ठीक है, तो William Harvey is father figure for angiology. यहां पे ब्लड वेस्कुलर सिस्टम या फिर cardiovascular system discovery William Harvey की, इसीलिए विलियम हार्वे को मानते हैं हम लोग father of blood vascular system. And study of blood vascular system is called angiology, तो फादर ऑफ एंजियोलॉजी भी बोल सकते हैं। और सुनोगे यार, और पॉइंट यहां पे और सुनिए यार, देखिए कि जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है, अगर वो ये पूछे किंगडम एनिमेलिया में सबसे पहले इवॉल्व कहां हुआ, तो किंगडम एनिमेलिया में एक बार मैं कमेंट बॉक्स चेक कर लूं आप लोग यार, जरा कोई बताएगा बच्चों? यस मेधा बेटा आपके लिए सवाल है, जल्दी से बताइए किंगडम एनिमेलिया में ब्लड वेस्कुलर सिस्टम इवॉल्व कहां हुआ? किंगडम एनिमेलिया में ब्लड वेस्कुलर सिस्टम इवॉल्व कहां हुआ? अंशिका सिंह कोई लेट नहीं है बेटा, अभी स्टार्ट हुआ है बस। और सुमित गोयल का जवाब आया एनेलिडा, तो सबसे पहला जवाब सुमित गोयल का, और ये जीत गए हैं। यस आप जीत गए, कुछ नहीं। चलिए अभी यार फिलहाल तो कुछ नहीं है, लेकिन डेफिनेटली आप कुछ बहुत बड़ा जीतने वाले हैं। NEET क्वालिफाई करोगे, मेडिकल कॉलेज में पहुंचोगे, तो NEET करो ना और एम्स चलो ना, ठीक है। एंड यहां पे बच्चों ये एनेलिडा मेधा का जवाब भी वैसे आ चुका है, तो evolved in annelids, evolved in annelids, ठीक है बच्चों। सबसे पहले एनेलिडा में ब्लड वेस्कुलर सिस्टम इवॉल्व हुआ है। अर्थवर्म की फिगर एनसीईआरटी में बनी हुई है, क्लोज्ड ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होता है। अगर लीच वाले ग्रुप की बात करें वहां पे ओपन ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होता है। हालांकि लीच में थोड़ा सा ट्विस्ट है, कुछ लोग लीच वाले को क्लोज भी मान लेते हैं क्योंकि वहां पे बॉट्रॉइडल टिश्यू के चैनल्स वगैरह मिलते हैं कुछ, उसको बाद में डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहां पे ये कि blood vascular system kingdom Animalia में सबसे पहले एनेलिड्स में इवॉल्व हुआ। अब बच्चों और सुनो यार, अब यहां पे ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में अगर हम लोग कंपोनेंट्स की बात करें, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में होता क्या क्या है भाई? अगर हम लोग ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में कंपोनेंट्स की बात करें तो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में तीन चीजें आती हैं। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम के कंपोनेंट में एक तो आएगा ब्लड, दूसरा आएगा ब्लड वेसल्स, ठीक है, और तीसरा आएगा हार्ट। तो हम लोग ये तीन हेडिंग लेके चलेंगे, ब्लड एक्सप्लेन करेंगे, ब्लड वेसल्स एक्सप्लेन करेंगे, हार्ट एक्सप्लेन करेंगे, और हार्ट के बाद फिर यहां पे हार्ट रेट आएगा, कार्डियक साइकिल आएगा, स्ट्रोक वॉल्यूम आएगा, कार्डियक आउटपुट आएगा, हार्ट साउंड्स आएंगे, ब्लड प्रेशर आएगा, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी आएगी, उसके बाद लिम्फेटिक सिस्टम आएगा और डिसऑर्डर्स आएंगे। ठीक है, क्या हुआ बच्चों, नॉइज में कुछ प्रॉब्लम है क्या यार? यहां पे किसी बच्चे ने लिखा नॉइज, ये मेरी वॉइस जो है कुछ क्रैक हो रही है क्या भाई? Is it audible? चलिए हाँ ओके, नो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका मतलब ठीक है यार। अब यहां पे बच्चों अगर हम यार नेक्स्ट स्लाइड पे आए तो यार नेक्स्ट स्लाइड में हमने ब्लड से स्टार्ट कर दिया। अब यहां पे यार मेरे लिखने का काम कुछ है कम है, बस अब मैं आपको याद कराता हूं, आप बस सुनते रहिए यार, आप बस कंसंट्रेशन से सुनते रहिए। तो ब्लड में आप आज हम लोग आरबीसी तक कंप्लीट करने वाले हैं और डेफिनेटली आप लोग यहां से यार बिल्कुल रट के जाओगे यार, आरबीसी तक आप लोग बिल्कुल रट के जाने वाले हो। यहां पे एक बार लिखा है हीमेटोलॉजी, क्योंकि haem stand for blood, haem blood के लिए आता है, तो यहां पे अगर हम लोग haematology word, haem word blood के लिए आ रहा है और हीमेटोलॉजी स्टडी ऑफ ब्लड आ गया। ब्लड की कैरेक्टरिस्टिक की अगर बात करें तो ब्लड को हम क्या बोलते हैं भाई? ब्लड हमारे पास या तो आपको लिखा हुआ मिलेगा एनसीईआरटी के हिसाब से, अगर मैं लिंक करूं वेस्कुलर बोलते हैं, या फिर वेस्कुलर का मतलब हो जाएगा फ्लूडी, क्योंकि इसका मैट्रिक्स जो है वो बहुत फ्लूडी फॉर्म में है, तो वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू है, सीटी का मतलब कनेक्टिव टिश्यू या फिर फ्लूडी कनेक्टिव टिश्यू। पहला पॉइंट यही लिखा है कि blood is a fluidy connective tissue, और इसको रिवर ऑफ लाइफ बोलते हैं भाई। अगर ब्लड निकल जाएगा तो हमारी डेथ हो जाएगी ना, तो ये रिवर ऑफ लाइफ है एक तरीके से। हमारी बॉडी में सॉफ्टेस्ट टिश्यू पूछेगा तो आंसर ब्लड, और हमारी बॉडी में हार्डेस्ट टिश्यू पूछेगा तो जल्दी से आंसर कर दो बच्चों, हार्डेस्ट टिश्यू आंसर कर दीजिए। गायत्री आप बताएंगे बेटा, फ्यूचर डॉक्टर मोहम्मद खालिद आप बताएंगे बेटा। सुमित गोयल ने फॉल्स कनेक्टिव टिश्यू बोला क्योंकि फाइबर्स एब्सेंट हैं, बिल्कुल सही आपने बोला, अभी मुझे बताना है आगे। चलिए यहां पे सुमित गोयल ने आंसर किया इनेमल, लेकिन मैं यहां पे आपको थोड़ा सा करेक्शन कर दूं, आर्यन चड्डा का आंसर बिल्कुल सही है, एसएस डिजिटल का आंसर बिल्कुल सही है, इनेमल वाले गलत हैं बच्चे, मेधा का आंसर भी इनेमल है, ये भी धोखा खा गई बात में। प्रिंसी जैन ने बोन्स बोला, तो बच्चों यहां पे कमेंट बॉक्स में आपके सामने आंसर आ चुका है। अगर कनेक्टिव टिश्यू पूछेगा या टिश्यू पूछेगा, वो पूछे hardest tissue of our body, answer bone, वो पूछे hardest substance of our body, फर्क है भाई। अगर हार्डेस्ट सबस्टेंस पूछेगा then we have to answer enamel. अब तो गलती नहीं करोगे आज के बाद बच्चों।
अरे प्यारे बच्चों मेरे यार एक बार बोल तो दो। हाँ यस, आप बिल्कुल गलती नहीं करेंगे आप लोग यार। Hardest substance enamel and hardest tissue of body is bone and softest tissue, या लिक्विड से ज्यादा सॉफ्ट और क्या हो सकता है हमारी बॉडी में? ब्लड से ज्यादा क्या होगा? तो ब्लड से ज्यादा सॉफ्ट कुछ नहीं होगा, सॉफ्टेस्ट टिश्यू। अब यहां पे कनेक्टिव टिश्यू है, लेकिन इस कनेक्टिव टिश्यू में कुछ अलग है। अगर हम लोग यहां पे लिखें कनेक्टिव टिश्यू बच्चों, तो कनेक्टिव टिश्यू में तीन चीजें होती हैं। कनेक्टिव टिश्यू में एक तो होता है मैट्रिक्स, एक होता है सेल्स और एक होती है फाइबर्स। क्या क्या बताया? मैट्रिक्स है, सेल्स है, फाइबर्स है। अब सेल के बिना तो कोई टिश्यू होना नहीं है, सेल के बिना तो कोई टिश्यू होना नहीं है। मैट्रिक्स यहां पे अलग-अलग टाइप का हो सकता है, कहीं सॉलिड हो सकता है, कहीं सेमी सॉलिड हो सकता है, कहीं फ्लूइडी हो सकता है। यहां पे फ्लूइडी है, लेकिन यहां पे फाइबर्स मिसिंग है। अगर हम लोग ब्लड की बात करें तो ये कनेक्टिव टिश्यू है, लेकिन इस कनेक्टिव टिश्यू में अगर हम लोग मैट्रिक्स की बात करें तो मैट्रिक्स में दो बातें अलग हैं। नॉर्मल कनेक्टिव टिश्यू से इसके मैट्रिक्स में दो बातें अलग हैं। एक तो ये कि मैट्रिक्स में फाइबर्स एब्सेंट है, नॉर्मली कनेक्टिव टिश्यू के मैट्रिक्स में फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं। एक और मैं आपको यहां पे एग्जांपल दूं, किसी और को और को एग्जांपल भी पता है क्या बच्चों? जहां कोई और कनेक्टिव टिश्यू जहां पे फाइबर्स एब्सेंट हो, मैंने क्लू दे दिया कार्टिलेज है, मैंने क्लू दे दिया कोई कार्टिलेज ऐसा जिसमें फाइबर्स एब्सेंट हो। यस बिल्कुल, मुझे लग रहा है थोड़ा सा यहां पे यस, और ये मिथिलेश का आंसर आया हाइलिन कार्टिलेज, उसके बाद गायत्री का answer hyaline cartilage, Shifa Afreen hyaline. अरे वाह यार, सबने लाइन लगा दी बिल्कुल सही आंसर की। हाइलिन कार्टिलेज में भी मैट्रिक्स में फाइबर्स एब्सेंट है, तो दो एग्जांपल याद रखने, एक तो हाइलिन कार्टिलेज और एक ब्लड। और दूसरी बात यहां पे ये कि अगर हम लोग कनेक्टिव टिश्यू पढ़ते हैं तो हमें पता होता है कि कनेक्टिव टिश्यू को मैट्रिक्स को सिक्रीट करने का काम उसकी कंपोनेंट सेल्स का, कनेक्टिव टिश्यू के मैट्रिक्स को सिक्रीट करने का काम उसकी कंपोनेंट सेल्स का। और सेल्स का नाम भी आपको याद होगा, फाइब्रोब्लास्ट होती है जो कि मैट्रिक्स सिक्रीट करती है, या फिर थोड़ा बहुत मास्ट सेल भी कंट्रीब्यूट करती है। लेकिन ब्लड हमारा ऐसा कनेक्टिव टिश्यू है कि इसके मैट्रिक्स को, मतलब इसके प्लाज्मा को, इसका जो प्लाज्मा है ना बच्चों वही तो मैट्रिक्स है, मतलब इसके प्लाज्मा को, मतलब इसके मैट्रिक्स को इसकी कंपोनेंट सेल्स प्रोड्यूस नहीं करती है। ये आरबीसी से सिक्रीट नहीं होता, ये डब्ल्यूबीसी से, से सिक्रीट नहीं होता, ये प्लेटलेट से सिक्रीट नहीं होता। चलिए अब यहां पे अगर हम लोग इस स्लाइड पे ही आ जाएं, क्या लिखा है? Matrix is represented by fibre free, ये पॉइंट ध्यान रखना है, फाइबर फ्री प्लाज्मा, क्योंकि प्लाज्मा मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। ब्लड सेल्स को हम लोग कॉर्पसल्स भी बोलते हैं। एक और पॉइंट यहां पे कि ये जो फाइबर फ्री है और not secreted by its component cells, दो चीजें आपको नॉर्मल मैट्रिक्स से इसके मैट्रिक्स में डिफरेंस बता दिया। मीजोडर्मल इन ओरिजिन, अब यहां पे देखिए कि अगर हम लोग इस स्ट्रक्चर की बात करें, ये हमने कुछ ऐसे फिगर बना दी है, इसका मतलब ये फर्टिलाइजेशन का इवेंट है।
इसके बाद स्ट्रक्चर क्या बनता है, इसके बाद बनेगा जाइगोट, इसके बाद क्या बनेगा, इसके बाद बनेगा मोरूला, ये एम लिख दिया। मोरूला के बाद क्या बनेगा, इसके बाद बनेगा ब्लास्टुला, ये बी लिख दिया। और इसके बाद क्या बनता है, इसके बाद बनता है गैस्ट्रुला। और गैस्ट्रुला में क्या होता है कि या तो दो लेयर में सेल्स अरेंज हो जाती है या तीन लेयर में अरेंज हो जाती है। अगर सेल तीन लेयर में अरेंज है तो बाहर एक्टोडर्म में, एक मीजोडर्म में और एक एंडोडर्म में। और हमारे इसी गैस्ट्रुला की इन तीन लेयर से हमारे सारे टिश्यू बनेंगे, हमारे सारे ऑर्गन बनेंगे, इवन हमारे सारे ऑर्गन सिस्टम बनेंगे, या एज ए होल हमारी पूरी की पूरी बॉडी इन तीन बेसिक जर्म लेयर से बनी हुई है। तो हमारे पढ़ने में कहीं ना कहीं आता रहेगा कि कोई टिश्यू को बोलेंगे हम लोग एक्टोडर्मल ओरिजिन है, किसी ऑर्गन को बोलेंगे हम लोग कि एंडोडर्मल ओरिजिन का है, किसी को बोलेंगे मीजोडर्मल ओरिजिन का है। तो कनेक्टिव टिश्यू का ओरिजिन मीजोडर्मल होता है, तो ब्लड का ओरिजिन भी मीजोडर्मल, ब्लड गैस्ट्रुला के मीजोडर्म वाले स्टेज से बनेगा। आगे लिखा है टेस्ट जो है ब्लड का वो कुछ सॉल्टी सा होता है एंड हेवियर देन वाटर, थोड़ा वाटर से हैवी होता है। अभी यहां पे आईसीएम इनर सेल मास, मास बिल्कुल सही बेटा, यहां पे अब ये हार्टविग एंड सब उसकी जरूरत नहीं है। असाइनमेंट इन टेलीग्राम बिल्कुल दे देंगे बेटा। हाँ, अक्सा वर्गीज आपने पूछा असाइनमेंट, बिल्कुल टेलीग्राम ग्रुप इसी सब काम के लिए है कि यार वहां पे ये सारी चीजें डिस्कशन में होंगी। और होमवर्क तो यार मैं आपको अभी यहाँ पे इस यूट्यूब चैनल पे भी आपको डिलीवर करूंगा। बिल्कुल स्ट्रेटजी क्या है क्लासेस के टाइम, क्या है टाइम टेबल बेटा, टाइम टेबल neetveda का आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, वहां पे आपको असाइनमेंट का, वहां पे आपको इसका टाइम टेबल का रोज मैसेज आ जाएगा। भाई डियर एडमिन neetveda प्लीज इनको अपडेट दीजिए। चलिए अब यहां पे यार हेवियर देन वाटर के बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं और नेक्स्ट स्लाइड में आपको बता दूं भाई क्या है। विस्कोसिटी इज 4.7। विस्कोसिटी फिजिक्स के रिस्पेक्ट में है, थोड़ा गाढ़ापन जो होता है उसको हम लोग विस्कोसिटी बोलते हैं, अगर मैं सिंपल करके बताऊं। और यहां पे विस्कोसिटी के बाद यहां पे क्या आ जाए भाई, यहां पे इसके बाद इसका पीएच दे रखा है। विस्कोसिटी के बाद यहां पे स्लाइटली एल्केलाइन पीएच लिखी हुई है। अगर स्लाइटली एल्केलाइन पीएच लिखी हुई है तो पीएच को दे रखा है 7.3 से लेके 7.5, एवरेज दे रखा है 7.4। और pH is higher in arteries, artery में पीएच ज्यादा होती है। रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में आपको डिस्कस कर चुका हूं, कोई बच्चा नया हो तो रेस्पिरेशन वाले चैप्टर को दोबारा से देख सकता है, कहीं ना कहीं आपको neetveda के ऊपर लिंक मिल जाएगा। देन यहां पे लिखा है कि lower in veins because CO2 in veins form H2CO3। Vein CO2 carry करती है, वीन में CO2 कंसंट्रेशन ज्यादा होगी, तो अगर CO2 ज्यादा होगा तो इसका मतलब यार वहां पे कार्बोनिक एसिड बनेगा और वीन की पीएच जो है ब्लड की कम होगी।
Sodium bicarbonate and carbonic acid जो होता है वो क्या करता है यार, ये पीएच को मेंटेन करने में हेल्प करता है, ये बफर्स कहलाते हैं। वो ऐसे क्वेश्चन दे रखा है उसने, उसने क्वेश्चन ये दे रखा है कि भाई CO2 blood जो है वो CO2 carry करता है, लेकिन फिर भी ब्लड की पीएच तो मेंटेन होती है, ब्लड की पीएच मेंटेन होती है। तो पीएच मेंटेन करने का काम किसका, पीएच मेंटेन करने का काम बफर्स का। और बफर में क्या-क्या नाम दे रखे हैं हमारे पास, अगर आपको एक आंसर करना हो तो sodium bicarbonate is main buffer. Blood constitute 7 to 8% of body weight and 30 to 35% of total ECF. ECF का मतलब एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड का 30 से लेके 35% है, हमारे बॉडी वेट का 7 टू 8% है। अगर बाई वॉल्यूम हम लोग बात करें तो फिर मेल में 5 टू 6 लीटर ब्लड होता है और फीमेल में 4 टू 5 लीटर ब्लड होता है। थोड़ा वेट का फर्क है, बस उसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए अब यहां पे बताया आपको 5 टू 6 लीटर मेल में है और 4 टू 5 लीटर फीमेल में है। चलिए बच्चों नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे आ जाते हैं यार, आज काफी कुछ थ्योरी थ्योरी है इसलिए भाग रहे हैं हम लोग यहां पे। अब यहां पे देखिए ये आपको टेबल मैं अभी आपको 5 मिनट में याद करा रहा हूं, बस 5 मिनट दीजिए, 5 मिनट में आपको याद होने वाला है। ब्लड में कंपोनेंट्स क्या क्या हैं बच्चों? ब्लड में कंपोनेंट्स हैं एक तो प्लाज्मा और एक कॉर्पसल्स। अगर प्लाज्मा की बात करते हैं वो इसके मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करता है और 55 टू 60%। अगर वो सवाल ये पूछे कि which one of the following is maximum in blood, आपको ऑप्शन दे दे प्लाज्मा, फॉर्म्ड एलिमेंट, इस टाइप की चॉइस दे दे कुछ ये, तो आंसर हमारे पास प्लाज्मा, क्योंकि ये कितना कॉन्स्टिट्यूट करता है, ये 55 से लेकर 60% कॉन्स्टिट्यूट करता है। और फॉर्म्ड एलिमेंट जो हैं वो कितना कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं, वो 40 से लेकर 45% कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं। चलिए अगर हम लोग प्लाज्मा की बात करें बच्चों, प्लाज्मा में भी दो चीजें हैं। प्लाज्मा में एक तो आता है वाटर 90 से लेकर 92% है एंड डिसॉल्व्ड सबस्टेंसेस जो है वहां पे 8 टू 10% है। अगर हम लोग डिसॉल्व्ड सबस्टेंसेस की बात करें वहां पे भी हम लोग कैटेगरी बनाते हैं, एक आता है इनऑर्गेनिक पार्ट 1 टू 2% है और एक आता है ऑर्गेनिक पार्ट वो 7 टू 8% है, ऑर्गेनिक पार्ट 7 टू 8%। अगर हम लोग फॉर्म्ड एलिमेंट्स की बात करते हैं, यहां पे हमारे पास आरबीसीज आती है जिनको एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, डब्ल्यूबीसीज आती है जिनको ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं, और तीसरे नाम पे लिखा है यहां पे थ्रोम्बोसाइट, स्पिंडल सेल, या जिसका मेन नाम प्लेटलेट्स। 99% इसमें क्या है भाई? अगर फॉर्म्ड एलिमेंट्स की बात करते हैं तो इसमें 99% आरबीसीज हैं। क्या बताया बच्चों? इसमें 99% आरबीसीज हैं, 1% में बाकी दोनों कंपोनेंट आ जाएंगे, 99% आरबीसीज हैं। डब्ल्यूबीसीज के दो टाइप हैं, एक के साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स होती है इसलिए क्या नाम आ जाएगा, ग्रेन्युलोसाइट्स, और दूसरे में नहीं होती है इसलिए क्या नाम आ जाएगा, ए ग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट में हमारे पास तीन नाम आ जाएंगे, बी, A N. चलो बैन करते हैं इसको यार। बी ए एन का मतलब बी से बेसोफिल है, ए से एसिडोफिल है, एन से न्यूट्रोफिल है, और इधर आ जाएगा हमारे पास ये एम और एल। एम से आ जाएगा मोनोसाइट और एल से आ जाएगा lymphocyte. Basophil, acidophil, neutrophil and monocyte and lymphocytes. चलो बच्चों एक काम और करते हैं यार, ये स्लाइड अभी थोड़ा सा मैं वापस आके यहां पे अगर दोबारा से लिख के आपको याद कराऊं तो आप लोग यार अक्सर ये कहते हो यार कि लिख के यार मेमोरी ठीक ठाक बनती है। तो यहां पे अगर मैं लिखूं यार कि ब्लड में क्या क्या है भाई, अब मैं पूरे नाम नहीं लिखूंगा, मैं यहां पे आपको, आप लोग साथ साथ कमेंट बॉक्स में आंसर करते रहिए, मुझे मजा आता रहेगा यार। ब्लड में हमने क्या क्या लिखा, ब्लड में हमने लिखा प्लाज्मा, या प्लाज्मा के साथ और क्या लिख दिया हमने, और हमने लिख दिया फॉर्म्ड एलिमेंट्स, या फॉर्म्ड एलिमेंट्स के अलावा और क्या बोल देते हैं, कॉर्पसल्स बोल देते हैं ना। प्लाज्मा में क्या क्या बताया भाई, प्लाज्मा में एक तो वाटर है, कितना है 90 से लेके 92%, और यहां पे डिसॉल्व्ड सबस्टेंसेस हैं, वो कितने हैं 8 से लेके 10%। इसमें हमने क्या बताया था, एक तो आता है इनऑर्गेनिक पार्ट, कितना है 1 से 2%, एक कितना बताया था आपको ऑर्गेनिक पार्ट कितना है 7 टू 8%। याद हो गया ना इतना डेटा? तो एक बार मैं चेक करूं यार आप लोगों के आंसर क्या क्या चल रहे हैं। Formed element, water, dissolved substances, अरे वाह यार बिल्कुल सही। एंड अगर हम लोग फॉर्म्ड एलिमेंट्स की बात करते हैं, we have RBCs as formed element, we have WBCs and we have platelets. तीसरा प्लेटलेट्स आ गया। डब्ल्यूबीसी में दो टाइप है हमारे पास, एक को बोलते हैं ग्रेन्युलोसाइट्स, एक को बोलते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट में हमारे पास तीन टाइप हैं, एक को बोलते हैं बेसोफिल, एक को बोलते हैं एसिडोफिल, एक को बोलते हैं न्यूट्रोफिल, एक को बोलते हैं मोनोसाइट और एक को बोलते हैं लिम्फोसाइट। चलो थोड़ा रिवीजन करते हैं बच्चों, मैं चेक तो कर लूं यार कि आप लोगों के आंसर क्या क्या है यहाँ पे। जरा जल्दी से मुझे कोई ये बताइए, अगर वो ये पूछे लीस्ट एबंडेंट डब्ल्यूबीसीज, अभी मुझे पढ़ाना है, जस्ट मैं चेक कर रहा हूं यार आप लोग कितना पढ़े बैठे हो। लीस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसीज बच्चों जल्दी, लीस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसीज, सबसे कम डब्ल्यूबीसी कौन सी है? अरे वाह, करण चौहान का आंसर सबसे पहले आया, बेसोफिल बोला इन्होंने। एंड यहां पे मेधा का आंसर ए ग्रेन्युलोसाइट्स है, नहीं डब्ल्यूबीसी के पांच ऑप्शन और उसमें आंसर बेसोफिल। सुमित गोयल का आंसर बिल्कुल सही, वंशिका सिंह का आंसर सही, खुशबू रानी का आंसर सही, शिफा रानी का आंसर बिल्कुल सही, and future doctor Mohammad Khalid का आंसर भी बेसोफिल। चलिए अच्छा, मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसीज, चलिए come on, hit the comment box, hit the comment box, hit the comment box. Most abundant WBCs, most abundant WBC, सबसे ज्यादा मिलने वाली डब्ल्यूबीसी। गायत्री का आंसर सबसे पहले है न्यूट्रोफिल, करण चौहान न्यूट्रोफिल, विवेक कुमार ने आरबीसी बोला। यहां पे मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसी पूछा था, इसके आंसर में आरबीसी तो कर ही नहीं सकते भाई, तो न्यूट्रोफिल आंसर। इतने सारे आंसर आ चुके हैं। और अगर वो ये पूछे most abundant cells of blood, अगर मोस्ट अबंडेंट सेल पूछेगा तो आरबीसी।
Most abundant cells of blood पूछेगा तो आरबीसी, और मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसी पूछेगा तो answer neutrophil. Largest WBC, largest WBC, come on guys, come on guys, largest, largest WBCs, largest WBC. Medha का आंसर सबसे पहले monocyte, and this is correct answer, this is correct answer. Smallest WBCs भाई, स्मॉलेस्ट डब्ल्यूबीसीज बच्चों, come on, come fast, come fast, come fast. Smallest WBCs, smallest WBC में आंसर हमारा लिम्फोसाइट, और अगेन मेधा ने सबसे पहले हिट किया है, सबसे पहले इनका जवाब आया है। तो अब यार आंसर सबके आ रहे हैं, लेकिन ये सबके नाम बोलना मुश्किल हो जाता है, तो यार मेरी नजर में सबसे पहले जिसका नाम पड़ेगा मैं उसका तो बोलूंगा ही एटलीस्ट। चलिए यार यहां पे ये समरी मुझे लगता है आपको याद हो चुकी है, तो अब यार टाइम खराब करे बिना हम लोग आगे बढ़ जाएं यार। तो यहां पे यार हम लोग कहां तक आ गए थे, विस्कोसिटी बता दी थी, पीएच बता दी थी, एंड अब हम आते हैं यहां पे नेक्स्ट, प्लाज्मा क्या है भाई। प्लाज्मा के बारे में बच्चों अभी इतनी देर से बताया जा चुका है आप लोगों को कि plasma represent matrix, plasma actually blood के मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, प्लाज्मा मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। पीएच बताई जा चुकी है स्लाइटली एल्कलाइन, लेकिन ये स्ट्रॉ कलर्ड लिखा है, स्ट्रॉ कलर्ड का मतलब ये हल्का सा पीला रंग है, और हल्का सा पीला रंग जो इसका है वो किसकी वजह से है, वो आपको ऑप्शन देगा बिलिरुबिन, वो आपको आंसर देगा बिलिरुबिन, या फिर अगर वो बिलिरुबिन नहीं देगा तो फिर वो यूरोबिलिनोजन दे सकता है। देख लेना यार आंसर क्या दे रखा है, ठीक है, या तो यूरोबिलिनोजन दे सकता है या फिर बिलिरुबिन दे सकता है। तो बिलिरुबिन बाइल पिगमेंट में आता है, हीमोग्लोबिन के टूटने से बनता है, और क्योंकि ब्लड में मिलता है तो ब्लड का पीला रंग बिलिरुबिन की वजह से। अक्सर एक बीमारी का नाम सुना होगा आप लोगों ने, जॉन्डिस बोलते हैं, हिंदी में पीलिया बोलते हैं। तो पीलिया का मतलब इसीलिए कि बिलिरुबिन का कंटेंट हमारी बॉडी में बढ़ता है, लिवर अगर ठीक से काम नहीं करता, और उसकी वजह से फिर क्या होता है भाई, उसकी वजह से ये हमारी स्किन का रंग, हमारे नेल्स का रंग, हमारी आईज का रंग ये पीला पड़ने लगता है, इसलिए पीलिया बोलते हैं। तो वहां पे भी बिलीरुबिन का ही चक्कर है, लिवर का डिसऑर्डर। अब और क्या क्या है भाई, यहां पे ये बताया जा चुका है कि यार फाइबर फ्री है, ये बताया जा चुका है not secreted by its component cell. Inorganic part पे आ जाते हैं। इनऑर्गेनिक पार्ट में आपको बताया था भाई क्या क्या है भाई, bicarbonates and chloride salts of sodium, potassium and calcium. Bicarbonates and chloride salts of sodium, potassium and calcium. और क्या क्या है भाई, फॉस्फेट्स है, मैग्नीशियम है, क्लोराइड है, आयरन है, देन सल्फेट्स है, बाइकार्बोनेट्स हैं, और भी कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं। यहां पे कैल्शियम के बारे में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम जो होता है ना, उसके तीन इंपॉर्टेंट रोल लिखे हैं जो तीनों NEET में अलग अलग ईयर में पूछे हुए हैं। फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है कि कैल्शियम का काम क्या है। तो कैल्शियम का काम एक तो ये कि ब्लड की क्लॉटिंग में हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है इसी चैप्टर में आ जाएगा।
या फिर सिनेप्टिक ट्रांसमिशन। सिनेप्टिक ट्रांसमिशन का मतलब अगर मैं बोल रहा हूं तो मेरे बोलने में सिनेप्टिक ट्रांसमिशन इन्वॉल्व होगा, न्यूरॉन से मैसेज चल रहा होगा, न्यूरॉन कहीं ना कहीं सिनेप्स बनाता होगा, जंक्शन बनाता होगा, और उस जंक्शन से फिर वो कैल्शियम कहीं ना कहीं वहां पे क्या रोल प्ले करता है उसको डिस्कशन में आगे बताएंगे। और एक मसल कॉन्ट्रैक्शन जो है वो भी कैल्शियम के बिना पूरा नहीं होता है, मसल कॉन्ट्रैक्शन भी कैल्शियम के बिना पूरा नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो यहां पे कैल्शियम के तीन रोल बताए, एक तो ब्लड की क्लॉटिंग का रोल है, एक सिनेप्टिक ट्रांसमिशन का रोल है और एक मसल कॉन्ट्रैक्शन का रोल है। कैल्शियम के इन रोल के बारे में फ्रीक्वेंटली पूछा हुआ है, बिल्कुल यहां पे आंसर आप लोगों के यार क्या क्या है यहां पे, muscle contraction, synaptic transmission, neuron, बिल्कुल सही सही जवाब आप लोगों के चल रहे हैं। तो यार आगे बढ़े बच्चों। और बफर सिस्टम में लिखा है यहां पे देखिए कि ये इनऑर्गेनिक कंपोनेंट्स जो हैं बफर सिस्टम है, इसमें मेन बफर हमारे पास सोडियम बाइकार्बोनेट है। चलो बच्चों आगे आ जाओ भाई, ये स्लाइड यहां तक तो आपको ब्लड बिल्कुल यार क्लियर हो गया होगा। चलो इतना बताओ याद हो गया ना यार, इतना बताओ याद हुआ है नहीं? कुछ थंबनेल दीजिए, कुछ हार्ट दीजिए, तब पता चलेगा यार, ये नॉर्मल नहीं, कुछ डिफरेंट मैसेज बोलिए यार, यस नो नहीं, यस यो यो, चलिए यस यो यो से भी काम चलेगा यार। यहां तक क्लियर हो गया याद? अरे यार मजा, बताओ अब आप भी देखो कमेंट सेक्शन जो है ना, अब कुछ रंग बिरंगा लग रहा है ना, अब कुछ गुलजार लग रहा है, अब कुछ अच्छा सा लग रहा है यार। हाँ अब ये पढ़ाने के लिए मुझे थोड़ा मोटिवेशन हो गया कि यार मैं अब आरबीसी तक आराम से कंप्लीट कर दूंगा। ठीक है यार, अब आगे आते हैं भाई बच्चों, अब आगे आते हैं यहाँ पे ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ इस स्लाइड के ऊपर आपको जब प्रैक्टिस करोगे ना 20 सवाल मिल जाएंगे आपको जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, बहुत सवाल मिलेंगे आपको इस पार्ट के ऊपर। ऑर्गेनिक पार्ट का मतलब ये कि इट कॉन्स्टिट्यूट डाइजेस्टिव सबस्टेंसेस। हमने खाना खाया, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन, विटामिन, ये सब है ना उसमें। तो अब उसमें कुछ चीजें विटामिन डाइजेस्ट नहीं होते, लेकिन कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन को हम लोग डाइजेस्ट करके एब्जॉर्ब करेंगे ना, तो कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन से ग्लूकोज, फ्रक्टोज बनता है ना, तो ग्लूकोज ब्लड में मिलेगा भाई। प्रोटीन के डाइजेशन से अमीनो एसिड बनता है ना, तो अमीनो एसिड ब्लड में मिलेगा एब्जॉर्ब करने के बाद। अगर हम लोग फैट के डाइजेशन की बात करें, फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल बनता है ना, तो ब्लड में मिलेगा एब्जॉर्प्शन के बाद। फैट का एब्जॉर्प्शन लिपिड्स में होता है, लिम्फेटिक सिस्टम में होता है, लेकिन लिम्फेटिक सिस्टम उस फैट को ब्लड में ही डाल देता है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो मिलेगा ब्लड में ही। अगर हम लोग एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स की बात करें, अभी बताया था मैंने इसी सेशन में कि यूरिया बनता कहां है भाई, यूरिया बनता है हमारी लिवर में, और फिल्टर कहां होता है, किडनी में। तो लिवर से किडनी तक उठा के लेके जाने का काम किसका, ब्लड का, तो यूरिया भी मिलेगा। यूरिक एसिड भी मिलेगा, थोड़ा बहुत यूरिक एसिड भी बनता है हमारी बॉडी में। अब वो कहां से बनता है वो फिर डिफरेंट सेशन में आएगा। और क्रिएटिनिन टाइप कुछ वेस्ट है वो भी हमारे ब्लड में मिलेगा। विटामिन्स भी मिलेंगे, हार्मोन्स भी सारे के सारे ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होते हैं, हार्मोन भी मिलेंगे। हिपैरिन एंड प्रोटीन लिखा है यहां पे, आप लोग मेरी बात अगर ध्यान से सुन रहे हो तो ये जो हिपैरिन लिखा है ना, इसको पहले लिखा है, प्रोटीन बाद में लिखा है। हिपैरिन एक्चुअली प्रोटीन नहीं है, अक्सर लोग गलती करते हैं कि हिपैरिन प्रोटीन है। तो हिपैरिन क्या होता है बच्चों? Heparin is a kind of mucopolysaccharide, और ये हिपैरिन जो है ये कार्बोहाइड्रेट्स में तो आता है, ये प्रोटीन नहीं होता है। हिपैरिन लीवर में भी बनता है, हिपैरिन मास्ट सेल से भी सिक्रीट होता है, हिपैरिन ब्लड में बेसोफिल से भी सिक्रीट होता है। तीन स्ट्रक्चर बता दिए मैंने आपको, तीन चीजें बता दी है। हिपैरिन लीवर में बनता है, हिपैरिन बेसोफिल से सिक्रीट होता है, हिपैरिन मास्ट सेल से भी प्रोड्यूस होता है, और हिपैरिन कार्बोहाइड्रेट्स वाली कैटेगरी में आता है, मतलब it is a kind of mucopolysaccharide. अब यहां पे ब्लड प्रोटीन की समरी लिखी हुई है, और समरी में हमारे पास ब्लड प्रोटीन में तीन नाम आपको, ये चार नाम यहां पे, तीन यहां पे इसके रो बना रखी है, लेकिन यहां पे प्रोटीन चार लिखी हुई है। एक नाम लिखा है यहां पे बच्चों एल्ब्यूमिन। एल्ब्यूमिन प्रोटीन जो होता है, ये एग का जो व्हाइट वाला हिस्सा होता है ना, वो भी एल्ब्यूमिन प्रोटीन है। अगर हम लोग मिल्क की बात करें वहां पे भी एल्ब्यूमिन मिलता है, और ये ब्लड में भी हमारे एल्ब्यूमिन मिलता है। तो एल्ब्यूमिन एनिमल का एक बहुत कॉमन सा प्रोटीन है, बहुत सारी जगह मिलता है। तो यहां पे यार ये एल्ब्यूमिन बताया, और एल्ब्यूमिन के बाद फिर एक नाम बताया ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन में तीन टाइप हैं, एक अल्फा होता है, एक बीटा होता है और एक गामा होता है। ये गामा वाले को थोड़ा आगे इलेबोरेट करेंगे, इसका एप्लीकेशन है। और एक नाम यहां पे लिखा है प्रोथ्रोम्बिन, यहां पे प्रो लगा हुआ है तो इसका मतलब इनएक्टिव है, और यहां पे जन लगा है तो इसका मतलब ये भी इनएक्टिव है। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन ये दोनों ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करने वाली प्रोटीन है। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन ब्लड की क्लॉटिंग में हेल्प करने वाली प्रोटीन है। अब यहां पे यार समझ लो क्या, क्या याद करना है। एल्ब्यूमिन जो होता है वो हमारे ब्लड का कुछ ऑस्मोटिक बैलेंस होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मैं एक और बात बताऊं आपको, ये जो एल्ब्यूमिन है ना, ये जो ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन करता है ना, इस ऑस्मोटिक प्रेशर के लिए हमारे पास एक टर्म आती है, we call it BCOP, blood colloidal osmotic pressure. क्या बोल रहे हैं बच्चों इसको? इसको बोल रहे हैं ब्लड कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर। कोई वैल्यू बताएगा बीसीओपी की? बीसीओपी की कोई वैल्यू बताएगा अगर किसी को याद हो, एक्सक्रीशन में पढ़ने में आती है। बीसीओपी की वैल्यू किसी को पता है बच्चों? चलिए आप लोगों की तरफ से अभी जवाब मिसिंग है, या तो कुछ मुझे लग रहा है कि या तो नेट की स्पीड कम है, या फिर आप लोग अभी वहां तक इसको रिलेट नहीं, रिलेट नहीं कर पा रहे हैं। बीसीओपी की वैल्यू होती है 30 mmHg।
एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन पढ़ाएंगे तो वहां बता देंगे। राकेश का मिला 25 है, काफी क्लोज आंसर है 28 टू 30 या फिर 30। गायत्री का आंसर 30, या फिर मुझे लग रहा है कि आप लोगों ने आंसर करना शुरू कर दिया होगा, ये कभी-कभी लैग आ जाता है यहाँ पे, इसलिए आपके आंसर मुझे लेट डिलीवर हुए, वरना मेरे लिखने के बाद तो आप नहीं लिखते। चलिए कोई बात नहीं है। ये ब्लड कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल प्रोटीन का नाम एल्ब्यूमिन। तो यार एल्ब्यूमिन क्या करेगा, हमारे ब्लड के ऑस्मोटिक प्रेशर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब ग्लोबुलिन प्रोटीन जो है इसमें तीन नाम है, अल्फा, बीटा एंड गामा। यहां पे ये जो गामा ग्लोबुलिन है, actually gamma globulin is a kind of immunoglobulin. क्या लिखा? इम्यूनोग्लोबुलिन। ये इम्यूनोग्लोबुलिन में अगर आप लोग नो, नो, आप लोगों ने अगर नोटिस किया हो, यहां पे ग्लोबुलिन वर्ड लिखा है ना, यहां पे ग्लोबुलिन वर्ड लिखा है ना, तो globulin protein with the function of immunity, globulin protein with the function of immunity is called immunoglobulin. Immunoglobulin को हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं आईजी। और ये इम्यूनोग्लोबुलिन क्या है भाई? इम्यूनोग्लोबुलिन और कुछ नहीं है, इम्यूनोग्लोबुलिन बोलते हैं हम लोग किसको? एंटीबॉडी को। प्लस टू की एनसीईआरटी में दिखा रखा है कि वाई शेप स्ट्रक्चर होता है, अब आपको सारा याद आ चुका होगा। तो अगर ये इम्यूनोग्लोबुलिन मतलब एंटीबॉडीज हैं और ये गामा ग्लोबुलिन को रिप्रेजेंट कर रहा है बेसिकली, तो गामा ग्लोबुलिन का काम या फिर इम्यूनोग्लोबुलिन का काम या एंटीबॉडीज का काम हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करना। तो गामा ग्लोबुलिन का क्या काम है भाई? इम्यूनिटी प्रोवाइड करना। प्रोथ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन का क्या काम है? ब्लड की क्लॉटिंग में हेल्प करना। यहां पे कुछ और समरी लिखी हुई है। एक तो ये कि अगर आपको पूछे कि इनमें प्रोटीन सबसे ज्यादा कौन सी है, तो albumin is maximum and prothrombin and fibrinogen जो है ये मिनिमम आती है। अगर वो अमाउंट के हिसाब से पूछेगा तो एल्ब्यूमिन मैक्सिमम मिलने वाली प्रोटीन है, प्रोथ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन मिनिमम मिलने वाली प्रोटीन है। एक तो ये। अगर वो साइज के हिसाब से पूछेगा तो smallest blood protein is albumin. अगर वो साइज के हिसाब से पूछेगा तो smallest blood protein is albumin. फिर यहां पे एक और बात इंपॉर्टेंट है, all blood proteins are formed in liver. All blood proteins are formed in liver except gamma globulin. यहां पे लिखा है gamma globulin is the only protein which is not synthesized in liver. तो गामा ग्लोबुलिन कहां बनती है भाई? गामा ग्लोबुलिन है एंटीबॉडीज, और एंटीबॉडीज को कौन प्रोड्यूस करता है? एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करती है बी सेल्स। या फिर बी सेल अगर आपको नहीं लिखा हुआ मिलेगा तो आपको लिखा हुआ मिल सकता है प्लाज्मा सेल्स। ये आप पढ़ेंगे ह्यूमन हेल्थ वाले चैप्टर में। क्या बताया आपको? Antibodies are produced by B cells, या फिर बी सेल्स के अलावा आपको प्लाज्मा सेल ऑप्शन दे सकता है। ह्यूमन हेल्थ वाले चैप्टर में डिटेल समझाएंगे, अभी फिलहाल इतनी बात समझते हैं। और एक और बात है कि एल्ब्यूमिन और ग्लोबुलिन प्रोटीन जो होता है ये ब्लड के अंदर वाटर को होल्ड करने का भी काम करता है।
अगर हम ये मान रहे हैं कि यार ये कोई ब्लड कैपिलरी है, इसके अंदर यहां पे ये वाटर को होल्ड करने का काम किसका, ब्लड कैपिलरी के अंदर वाटर को होल्ड करने का काम भी किसका भाई बच्चों बताया आपको, एल्बुमिन और ग्लोबुलिन प्रोटीन का। एक नाम होता है, अगर मैं आपको यहां पे लिख के बताऊं, कुछ जगह बनाऊं, एक नाम होता है हमारे पास O E D E M A, ठीक है। अब इसमें ये ओ हमने लिखने में लिखा है, लेकिन बोलने में हमें इसको नहीं लेना है, हम इसको बोलते हैं एडिमा, ओडिमा नहीं बोलते। कुछ लोग इसको ओडिमा बोलते हैं या ओडिमा बोलते हैं, इट इज एडिमा। जैसे ईसोफेगस होता है ना बच्चों, ब्रिटिश इंग्लिश उसको लिखती तो ओ से है, लेकिन बोलते तो हम लोग उसको ई से है ना। तो यहां पे ब्रिटिश इंग्लिश और अमेरिकन इंग्लिश का कुछ फंडा है, ये एडिमा वर्ड आएगा। जैसे ईस्ट्रोजन वर्ड आता है तो एडिमा का मतलब होता है पेनलेस स्वेलिंग। बहुत सारी बीमारी ऐसी होती है जहां पे हमारी बॉडी में स्वेलिंग आनी शुरू हो जाती है। रीजन बहुत सारे हो सकते हैं, एक रीजन ये भी है कि अगर किसी का लिवर ठीक से काम नहीं कर रहा है तो सोचिए कैसे रिलेट हो रहा है एडिमा के साथ। अगर किसी का लिवर ठीक से काम नहीं कर रहा है तो इसका मतलब एल्ब्यूमिन और ग्लोबुलिन प्रोटीन ब्लड में कम हो जाएगी, क्योंकि एल्ब्यूमिन ग्लोबुलिन कौन बना रहा है भाई, लिवर बना रहा है। और अगर ये ब्लड में कम हो जाएगी तो ब्लड वाटर को होल्ड नहीं कर पाएगा, और अगर ब्लड वाटर को होल्ड नहीं कर पाएगा तो इसका मतलब क्या होगा, वाटर निकल के बाहर निकलेगा, ईसीएफ में आ जाएगा। और अगर ईसीएफ में वाटर का अमाउंट बढ़ता है या फिर ईसीएफ का अमाउंट बढ़ता है, वही तो एडिमा के सिम्टम्स में आता है, या फिर वही तो एडिमा का रीजन होता है। तो यहां पे एल्ब्यूमिन और ग्लोबुलिन जो है वो वाटर को रिटेन करने में हेल्प करते हैं ब्लड में, और अगर एल्ब्यूमिन ग्लोबुलिन कम हो जाते हैं या लिवर किसी का काम नहीं करता है ठीक से, तो उसको एडिमा के सिम्टम्स आ जाते हैं। चलो बच्चों अब यहां पे आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे। एरिथ्रोसाइट्स हैं हमारे पास ये, और अब आधे घंटे में यार हमें एरिथ्रोसाइट्स कंप्लीट करना है, ठीक। बहुत बढ़िया इंफॉर्मेशन है। और फिर यही है कि खाली ये ब्लड का चैप्टर या फिर फिजियोलॉजी जो है, फिर मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, ये आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला यार। ये फिजियोलॉजी है, आप डॉक्टर बनना चाह रहे हो, ये आपकी सारी जिंदगी पीछा नहीं छोड़ेगी। एरिथ्रोसाइट्स का मतलब रेड ब्लड सेल्स, ठीक है। Erythro stand for red. Erythrocytes are smallest cells of our body and RBCs of vertebrates are nucleated except in mammals. Mammals की आरबीसीज में न्यूक्लियस डिसअपियर हो जाता है मैच्योरेशन के टाइम में। अदरवाइज अगर हम लोग पाइसेस की बात करें, एम्फीबियंस की बात करें, रेप्टाइल्स की बात करें, बर्ड्स की बात करें, तो वहां पे न्यूक्लियस मिलेगा, लेकिन मैमल्स की आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं मिलता। एक्सेप्शनली कुछ जगह मिलता है, लेकिन वो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। एक्सेप्शनली कुछ जगह मिलता है लेकिन वो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो यहां पे हमने लिखा है कि एक्सेप्ट इन मैमल्स। अब साइज की बात करते हैं। लार्जेस्ट आरबीसी एम्फीबियंस में मिलती है, लार्जेस्ट आरबीसी एम्फीबियंस में मिलती है। और एम्फीबियन में भी यहां पे लिखा है देखिए कि एम्फीयूमा या फिर प्रोटियस, ये सैलामेंडर्स होते हैं बच्चों।
अगर किसी को ये नाम सुने हुए हैं तो एम्फीउमा या फिर प्रोटियस, ये सैलामेंडर्स में आते हैं। और अगर ये डायमेंशन आप लोग देख पा रहे हो, यहां पे 70 से लेके 80 माइक्रोन लिखा है और हमारी में क्या लिखा है 7.5, मतलब हमारी आरबीसी से कम से कम 10 गुना बड़ी होती है ये एम्फीबियन की आरबीसी, ठीक है ना। अब यहां पे स्मॉलेस्ट आरबीसी किसमें मिलती है? स्मॉलेस्ट आरबीसी मिलती है मैमल्स में, स्मॉलेस्ट आरबीसी मैमल्स में। चलो अगर मैं आपको यहां पे ये लिखूं मैमल्स, और मैमल्स में भी बच्चों एक बात बताएं, मैमल्स में स्मॉलेस्ट किसमें मिलती है और मैमल्स में लार्जेस्ट किसमें मिलती है? मैमल्स में स्मॉलेस्ट आरबीसी है मस्क डियर में। इसका मतलब तो ये हुआ ये तो दुनिया की सबसे छोटी आरबीसी हो गई, ये तो दुनिया की सबसे छोटी आरबीसी हो गई। लेकिन लार्जेस्ट में हमारे पास दो आंसर आएंगे। अगर इन ऑल लार्जेस्ट पूछेगा तो एम्फीबियंस है, एम्फीमा है। अगर मैमल्स में लार्जेस्ट पूछेगा तो मैमल्स में लार्जेस्ट किसमें है भाई? चलो अभी मैं नहीं लिखता हूं, मैं आपके आंसर को चेक करता हूं। अरे वाह, मेधा ने पहले लिखा हुआ यार यहां पे एलिफेंट, या फिर इसके बाद विवेक कुमार का भी आंसर एलिफेंट आ गया। चलिए अब आप लोगों ने यार आंसर तो हिट करना शुरू कर ही दिया। एलिफेंट जो है ये मैमल्स में लार्जेस्ट आरबीसी इसी एनिमल में होती है। एलिफेंट के रिगार्डिंग मैं चार पॉइंट और बताता हूं जो NEET के रेस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट है। एलिफेंट में जो उसका टस्क होता है, मतलब दिखाने वाले दांत, किसका मॉडिफिकेशन होता है? जल्दी हिट द कमेंट बॉक्स। देख तो लो यार, आप पढ़ते हैं तो याद भी रहता है नहीं कुछ। डाइजेस्टिव सिस्टम का जिन लोगों ने सेशन यहां पे यूट्यूब पर अटेंड किया होगा उनको पता होगा आंसर। एलिफेंट में टस्क किसका मॉडिफिकेशन है? वंशिका सिंह ने आंसर किया इंसाइजर, लेकिन आंसर अधूरा है। आंसर करना था अपर इंसाइजर, आंसर करना था upper incisor, upper incisor. Yes, Tanzeem Ali का बिल्कुल सही जवाब। और ये तो बेसिकली यार मतलब आप बायोलॉजी के लिए फादर फिगर हैं यार, बायोलॉजी के लिए मतलब सिग्नेचर बोल दो, अगर इन्होंने कुछ बोल दिया तो उसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। हाँ ये मतलब एक्चुअली स्टूडेंट नहीं है यार, हाँ ये पीसीएस ऑफिसर है उत्तराखंड में, हाँ बहुत सीनियर पोस्ट पे काम कर रहे हैं और मतलब कुछ 20 साल तक यार, 15-20 साल तक इन्होंने भी बायोलॉजी पढ़ा रखी है, Zoology बॉटनी, मतलब आज भी यार मैं अथॉरिटी के साथ कह सकता हूं कि यार कोई भी डाउट हो तो इन्होंने अगर कुछ आंसर कर दिया तो उसका मतलब फाइनल है। चलिए खैर वापस यहां पे यार मैं अगर पॉइंट बताऊं यहां पे नेक्स्ट, तो एलिफेंट का एक तो पॉइंट हो गया हमारे पास ये कि यार मैमल्स की लार्जेस्ट आरबीसी एलिफेंट में। दूसरा पॉइंट बताया कि एलिफेंट के जो दिखाने वाले दांत हैं वो अपर इंसाइजर का मॉडिफिकेशन है। एक और पॉइंट है कि एलिफेंट में अगर लैंड एनिमल्स में पूछे लार्जेस्ट हार्ट किसका है, तो लैंड एनिमल में लार्जेस्ट हार्ट एलिफेंट का होता है। और इन ऑल अगर लार्जेस्ट हार्ट पूछते हैं तो फिर वो वेल का होता है, लेकिन वेल का हार्ट जो होता है वो कार के जितना बड़ा होता है। कार के जितना बड़ा मतलब ये, अब ये मत पूछना कि नैनो कार या लिमोजीन कार, वो डिपेंड करेगा कि वेल का साइज कितना है। मतलब वेल के जो हार्ट के चैम्बर्स हैं एट्रिया वेंट्रिकल, उसके अंदर हम आराम से बैठ सकते हैं। जो वेल के हार्ट के साथ एओर्टा लगे होते हैं उनमें बेबी क्रॉल कर सकता है। इतनी बारी, इतनी सारी बातें।
एलिफेंट के बारे में एक और पॉइंट है कि अगर हम लोग जेस्टेशन पीरियड की बात करते हैं, अगर हम लोग प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन की बात करते हैं, तो फिर लॉन्गेस्ट जेस्टेशन जो है वो एलिफेंट का होता है। It is around 2 years, it is around 600 से लेके 650 days, it is around 20 to 22 month, 20 से लेके 22 मंथ देगा। अगर डेज में देगा तो 600 से लेके 650 डेज देगा, या फिर अगर ईयर में देगा तो ईयर में 2 इयर्स के आसपास देगा। ये 4-5 पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए एलिफेंट के रिगार्डिंग डिफरेंट ईयर में पूछे हुए हैं। चलिए अब यहां पे आगे हम और पॉइंट जो डिस्कस कर रहे थे, फ्रॉग की आरबीसीज का डायमेंशन की जरूरत नहीं है, इतना काफी है जो आपको बताया। अब यार ये साथ साथ आप ये बता दीजिए यार, ये आपको याद हुआ है नहीं यहां तक? बच्चों जरा जल्दी से बता दो यार, इंट्रा एब्डोमिनल टेस्टिस होते हैं, ये भी सही है भाई, इंट्रा एब्डोमिनल टेस्टिस भी होते हैं, ये भी बिल्कुल NEET का सवाल है। यहां तक याद हुआ है नहीं आप लोगों को यार? हिट द कमेंट बॉक्स भाई, hit the comment box, yes. चलिए यहां तक याद हो गया है तो इसका मतलब ये कि आगे बढ़ना चाहिए यार। और अगर आगे बढ़े, शिफा हसन, विवेक कुमार एंड ये गायत्री, अंशिका सिंह, राकेश कमिला, विवेक कुमार, तो यार इतना बढ़िया रेस्पॉन्स। चलिए यार आगे बढ़ते हैं यार फिर तो। अब यहां से बच्चों शेप की अगर बात करें तो मैं फिगर बना के आपको एक्सप्लेन कर दूं। वैसे तो जो लिखी हुई है शेप आप उनको आराम से इमेजिन कर सकते हो, विजुअलाइज कर सकते हो। अगर हम बाई कॉनकेव बोलते हैं तो ये बन गई यार, हाँ, लेकिन हमें ये राउंडेड नहीं दिख रही है। अगर हम इसको ऊपर से देखें तो ये हमें दिखेगी यार, ये राउंडेड सी आ गई, ये इसकी कंकेविटी सी आ गई है। तो बाई कॉनकेव एंड राउंडेड, लेकिन ये सारे के सारे वर्टिब्रेट्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ये शेप एप्लीकेबल है मैमल्स के लिए, लेकिन मैमल्स में एक्सेप्शन है। Biology is a science of exception, इसलिए एक्सेप्शन के ऊपर आपको फोकस करना है, ध्यान देना है, क्योंकि वही पूछे जाता है एक्सेप्शन। जनरल बातें सभी को या, याद रहती हैं। तो यहां पे कैमल एंड जिराफ का एग्जांपल दे रखा है, या फिर कैमल जैसा ही एक और एग्जांपल लामा आता है, उसमें ये शेप कुछ अलग हो जाएगी। सेंटेंस में लिखा हुआ है biconcave and circular but in camel and giraffe etcetera these are biconvex and oval. ठीक है बच्चों, अब यहां पे अगर हम लोग दूसरी शेप की बात करें, दूसरी शेप आ गई है ये, ये शेप कैसी है भाई? ओवल, ठीक, एंड बाई कॉन्वेक्स। ये शेप ओवल है, बाई कॉन्वेक्स है, जो और बाकी वर्टिब्रेट्स बचे उन सब के लिए ये शेप एप्लीकेबल है। मतलब पाइसेस की आरबीसी ओवल बाई कॉन्वेक्स, एम्फीबियन में फ्रॉग की आरबीसी ओवल बाई कॉन्वेक्स, रेप्टाइल की आरबीसी ओवल बाई कॉन्वेक्स, बर्ड्स की आरबीसी ओवल बाई कॉन्वेक्स, और अगर हम लोग कैमल वाले ग्रुप की बात करते हैं तो वहां पे भी ओवल एंड बाई कॉन्वेक्स। तो चलिए बच्चों यहां पे देखिए कि ये अगर हम लोग ये ओवल एंड बाई कॉन्वेक्स वाला जो पॉइंट है ये किसके लिए, ये कैमल एंड जिराफ के लिए भी एप्लीकेबल है, ये कैमल एंड जिराफ के लिए भी एप्लीकेबल है बच्चों। अब आ जाता है नंबर। नंबर के रिगार्डिंग डेटा थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है। अगर हम लोग भी अपने ये हिमेटोलॉजी कराते हैं, अगर हम भी अपना ब्लड प्रोफाइल कराते हैं तो ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मिलेगा, लेकिन यहां पे एक एवरेज, अगर हम लोग मेल की बात करते हैं 5.5 मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर, मिलीमीटर में पर क्यूबिक, पर क्यूबिक मिलीमीटर में 5.5 मिलियन, मतलब नंबर इमेजिन करिए इतना ज्यादा नंबर है। देन यहां पे लिखा है फीमेल्स में 4.8 मिलियन, क्योंकि बॉडी का वेट कम है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट कम है, इसीलिए कम आरबीसी से काम चल जाएगा। इन्फेंट्स की अगर बात करते हैं तो यहां पे 6.5 मिलियन, इन्फेंट्स में क्योंकि साइज छोटा है तो मेटाबॉलिक रेट ज्यादा होगा इसलिए। देन अगर हम लोग रैबिट की बात करते हैं तो 7 मिलियन, फ्रॉग में मिलियन नहीं है, फ्रॉग में 4 लैक्स है। आपको एटलीस्ट ये दो, मतलब यह मेन डेटा तो ये है, मेल फीमेल वाला डेटा याद रखना है आपको, मेल फीमेल वाला डेटा याद रखना है एक तो ये, और एक आपको डेटा याद रखना है कौन सा, एक आपको डेटा याद रखना है, अगर मैं लिख दूं यहां पे लिखा हुआ नहीं है, एक डेटा आपको यह याद रखना है कि अगर एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कोई बंदा प्लेन का रहने वाला है, ठीक है, कोई बंदा प्लेन का रहने वाला है, चंडीगढ़ का रहने वाला है कोई बंदा, हाँ कोई बंदा है रुड़की का रहने वाला है, देहरादून का रहने वाला है, उसको भेज दिया रोहतांग पास, यार शिमला भेज दिया या रोहतांग पास भेज दिया, तो अगर उसको हिली एरिया में कहीं भेज दिया जाए तो उसको शुरू में यार ब्रेथलेसनेस की फीलिंग आएगी, लेकिन कुछ दिन अगर वहां पे स्टे करता है तो फिर उसकी बॉडी एक्लेमेटाइज कर जाती है, उसका एडेप्टेशन हो जाएगा, उसका आरबीसीज का नंबर बढ़ जाता है। वो क्या पूछता है भाई, हिली एरिया में क्या होता है? अगर वो ये पूछे हिली एरिया में क्या होता है तो आंसर हिली एरिया में आरबीसीज का नंबर बढ़ जाता है। क्या लिख, क्या लिखा हमने, आरबीसीज का नंबर जो है वो बढ़ जाता है। तो हिली एरिया में आरबीसीज का नंबर कितना भाई, हिली एरिया में आरबीसीज का नंबर 8 मिलियन, 8 मिलियन। इसीलिए जो हिली एरिया के नेटिव है, जैसे जम्मू कश्मीर वाले या फिर हिमाचल वाले, उनका कंप्लेक्शन फेयर तो होता ही है और उनके चीक्स भी आपको रेड दिखेंगे, वो इसलिए क्योंकि वहां पे आरबीसी ज्यादा है, वहां पे हीमोग्लोबिन ज्यादा है, ये रीजन हो गया। चलिए बच्चों, अब यहां से आगे अगर हम लोग पॉइंट और एक्सप्लेन करें तो यहां से आगे हमारे पास पॉइंट है लाइफ स्पेन के रिगार्डिंग, और लाइफ स्पेन में लिखा है यहां पे कि यार मैन में 120 डेज और ऑब्लिक करके 4 मंथ लिखा है। लेकिन बच्चों अक्सर NEET में क्या गड़बड़ होती है, पहला ऑप्शन देगा 120 डेज, दूसरा ऑप्शन देगा 80 डेज, तीसरा ऑप्शन देगा 4 मंथ और फोर्थ ऑप्शन लिखेगा बोथ ए एंड सी। और अक्सर हम लोग क्या करते हैं, हमारा दिमाग ये सोचता है कि इतना आसान क्वेश्चन हम पहला ऑप्शन पढ़ने के बाद टिक मार के निकल लेते हैं, हम चौथे ऑप्शन तक पहुंचते ही नहीं है। और जब घर पे आते हैं हम कहते हैं सिली मिस्टेक हो गई, हम सर पकड़ के बैठ जाते हैं, कहते हैं यार ये तो मुझे आता था यार, एग्जाम में गलती हो गई। तो एग्जाम में गलती नहीं करनी। कहां कहां गलती होती है वही पढ़ाने का काम मेरा है यार, वो मैं आपको पहले ही बता के चलूंगा यार कि कहां कहां वो क्वेश्चन फंसाएगा और कहां पे आप लोग उससे स्मार्टली निकलोगे यार। चलिए 120 डेज या 4 मंथ हमारे लिए एप्लीकेबल है, रैबिट के लिए it is 80 days and frog के लिए it is just 100 days. Frog के लिए 100 डेज है, याद हुआ, रैबिट के लिए 80 डेज है और हमारे लिए ये 4 मंथ या फिर 120 डेज। रेडियो एक्टिव क्रोमियम 51 है जो कि एज को कैलकुलेट करने के लिए, एज को नापने के लिए यूज किया जाता है। अभी यहां पे इसकी ज्यादा डिटेल की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करने वाला हूं। स्ट्रक्चर के लिए यार मुझे यहां पे कहीं ब्लैंक स्लाइड चाहिए, तो ब्लैंक स्लाइड के लिए यार मैं थोड़ा पीछे लौटता हूं यार, मुझे पीछे ब्लैंक स्लाइड अवेलेबल है। चलिए यहां मिल गई। अगर मैं आपको आरबीसी का स्ट्रक्चर जो एक्सप्लेन करने वाला हूं, जरा ध्यान से देखो यार। आरबीसी आ गई हमारे पास ये, ठीक। अगर हम लोग इसकी डायमेंशन की बात करें, ये आ गई, ये डायमेंशन कितनी हो गई 7.5 से लेके 8 माइक्रोन तक, और ये डायमेंशन कितनी हो गई, ये डायमेंशन हो गई 1.5 से लेके 2 माइक्रोन तक, ये इसकी डायमेंशन हो गई। अब यहां पे आरबीसी के अंदर क्या भरा पड़ा है भाई, आरबीसी के अंदर भरा पड़ा है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन को भरने के लिए क्या किया, हीमोग्लोबिन आरबीसी में कितना होता है, 33% होता है। ये भी अपने आप में क्वेश्चन है। आरबीसी के वेट का हीमोग्लोबिन कितना होता है, अब dry weight and wet weight की जरूरत नहीं है। RBC doctor Mitesh Jain, doctor Mitesh Jain, doctor Mitesh Jain, focus on your lecture, आप प्रॉपरली सुनिए यार। नाम तो आपका यहां पे तो बोलना बहुत छोटी सी बात है, मैं आपको विक्ट्री सेलिब्रेशन में बुलवाऊंगा यार जब आप मुझे रैंक बताओगे यार इतनी रैंक आ गई। डॉक्टर मितेश जैन, आप मुझे बस NEET की रैंक बताना यार ये एग्जाम के बाद, और फिर आपका नाम तो यार मैं यहां पे पूरे बोर्ड पे छाप दूंगा यार। अब मैं आपको इनवाइट करूंगा अपने यूट्यूब पर, यहां पे आप बताना अपनी सक्सेस स्टोरी यार कैसे सिलेक्शन, कैसे सिलेक्शन हुआ। चलिए यार यहां पे हीमोग्लोबिन, लेकिन अब आपको यार कम से कम यार 10 लोगों को ये मेरे चैनल को शेयर करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा। सब्सक्राइब एंड लाइक तो आपने कर ही रखा होगा ऑब्वियसली, तभी आप अटेंड कर रहे हो, बस शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी। अब हीमोग्लोबिन बता दिया 33% है भाई, हीमोग्लोबिन 33% है, सवाल बनता है ये भी। और सुनो क्या क्या याद करना है, और हमें ये याद करना है कि ये जो इसकी आरबीसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, अब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो यार आपको सेल बायोलॉजी याद है, neetveda पे पढ़ाई जा चुकी है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी होती है भाई, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल याद है? तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल कहता है कि आरबीसी जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो कोई भी हो लिपोप्रोटीन की बनी होगी ना, लिपिड का नाम पता है? लिपिड होता है फॉस्फोलिपिड, नाम भी तो पता है आप लोगों को, नाम होता है लेसिथिन। आ गया याद भाई? लंग्स में भी तो बताया था, लंग्स की कोलैप्सिंग को प्रिवेंट करता है, तो lecithin is a kind of phospholipid. ये भी सवाल NEET में आया हुआ है कि लेसिथिन क्या है भाई, lecithin is a kind of phospholipid. ठीक है, इतने बढ़िया आंसर यार आप लोगों के। चलिए आगे आप पे अगर हम बताएं आपको कि यार ये लेसिथिन है या फिर प्रोटीन भी मिलता है, यहाँ पे स्ट्रोमेटिन एंड स्पेक्ट्रिन प्रोटीन मिलती है, अभी बता देंगे। ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसको हमने क्या बोला, ये डोनेंस मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करती है। अब आप कहोगे डोनेंस मेम्ब्रेन का क्या मतलब हुआ? डोनेंस मेम्ब्रेन का मतलब ये हुआ कि वो सोडियम और पोटेशियम के लिए इंपरमिएबल है, इसके थ्रू सोडियम पोटेशियम क्रॉस नहीं हो सकता है, लेकिन ये बाइकार्बोनेट्स के लिए या फिर क्लोराइड आयंस के लिए परमिएबल है। मैंने टिक कर दिया, बाइकार्बोनेट्स और क्लोराइड जो है उनका मूवमेंट अंदर बाहर हो सकता है, लेकिन सोडियम पोटेशियम का मूवमेंट इस मेम्ब्रेन के थ्रू नहीं हो सकता, यह ध्यान रखना है। Mitesh Jain, thank you very much. अब आगे और सुनिए बच्चों, यहां पे आगे हमारे पास क्या-क्या पॉइंट्स हैं, मैं उसी स्लाइड पे आपको वापस लेके आता हूं जहां से हम आरबीसी के पॉइंट्स पढ़ रहे थे। तो आरबीसी के स्ट्रक्चर के बारे में क्या है, remains bounded by plasma membrane. फिर आगे लिखा है plasma membrane is made up of lipoprotein, phospholipid में नाम लेसिथिन है और स्ट्रक्चरल प्रोटीन में यहां पे नाम स्ट्रोमेटिन है। ठीक है, उत्कर्ष ने कुछ लिखा है यार, थैंक यू सर, मुझे पहले डोनेंस मेम्ब्रेन नहीं समझा था, अभी समझ में आ गया। अरे यार ठीक है, कभी भी समझ में आना चाहिए, आप अगर कुछ सीख के जाते हो यार तो मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे। चलिए अब यहाँ पे संदेश, बिल्कुल यार मैं आपको पहचान रहा हूं, एंड यहाँ पे यार best teacher best teacher best teacher आप लोगों ने यार तो स्पैमिंग कर दी यार। चलिए यार थैंक यू वेरी मच आपके प्यार के लिए। अभी यहाँ पे आगे और पढ़ते हैं। अब यहाँ पे तंजीम अली को भी यार थैंक यू वेरी मच. और यार इसमें यार ये तो मेरे लिए ऑनर की बात है यार कि मैंने आपके साथ काम किया, हाँ, या फिर मुझे आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला। ये जो मैं पढ़ा रहा हूं ना यहाँ से, हाँ, तो मुझे लग रहा है आधी चीजें तो मैंने आपसे ही सीख रखी हैं। एनीवेज यहाँ पे यार आगे बढ़े अगर हम लोग, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर के बारे में लिखा है, देखिए remains bounded by so and so. एक बात और ध्यान रखनी यार, ये ये लास्ट पॉइंट है, यहां पे लिखा है nucleus mitochondria Golgi complex, nucleus mitochondria Golgi complex, एक और ऑर्गेनली यहां पे मिसिंग है, मैंने ऐड कर दिया। ईआर लिख दें तो काम चल जाएगा, ईआर का मतलब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लेकिन इसके बारे में आपको यह ध्यान रखना है कि डिसअपियर ड्यूरिंग मैच्योरेशन। अगर मैंने ये सेंटेंस पूरा किया कि डिसअपियर ड्यूरिंग मैच्योरेशन, इसका मतलब ये हुआ कि इमेच्योर आरबीसी में तो ये सब स्ट्रक्चर थे, लेकिन मैच्योरेशन के टाइम में ये स्ट्रक्चर डिसअपियर हो गए, हटा दिए गए। हटाने का रीजन आप समझ गए ना, हटाने का रीजन जिससे कि हीमोग्लोबिन को स्पेस मिल सके। चलिए न्यूक्लियस हटा दिया, गोल्जी कॉम्प्लेक्स हटा दिया, ईआर हटा दिया, हाँ, लेकिन एक बात सुनिए यार, ये यहां पे माइटोकॉन्ड्रिया को हटाने का एक स्पेशल पर्पस, माइटोकॉन्ड्रिया का हटाने का पर्पस ये कि जो आरबीसीज होती है ना, ये क्या करती है भाई, ये ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करती है, ये ऑक्सीजन लंग से लेके टिश्यू के पास पहुंचाती है ना।
माइटोकॉन्ड्रिया अगर इसके पास होती तो फिर ये एरोबिकली रेस्पायर करती, और अगर ये एरोबिकली रेस्पायर करती तो ये ऑक्सीजन खर्च करके बैठती, और अगर ये ऑक्सीजन खर्च करती तो फिर इसका मतलब ये इनकी एफिशिएंसी कम होती, ये लंग से लेके जितना टिश्यू को डिलीवर कर सकती थी उतना नहीं कर पाती। तो ईश्वर ने क्या किया, हाँ गॉड ने क्या किया कि यार इनकी माइटोकॉन्ड्रिया भी हटा दी। बहुत परफेक्टली हमारी बॉडी डिजाइन हुई हुई है, एक एक बात का एक्सप्लेनेशन है, अभी सारी बातें आनी बताई जा सकती है, तो जो जो चीजें आती रहेंगी उनको एक्सप्लेन करते रहेंगे। तो माइटोकॉन्ड्रिया से ये या फिर आरबीसी से माइटोकॉन्ड्रिया का पर, हटाने का पर्पस एक तो हीमोग्लोबिन के लिए जगह मिल रही है, और दूसरा ये कि ऑक्सीजन के खर्च होने को बचाना है। एक ये बताया आपको, होपफुली समझ में आ गया होगा। और यहां से आपको यह भी तो समझ में आ गया ना, अगर वो पूछे आरबीसी रेस्पायर तो आंसर क्या आ जाएगा, एनारोबिकली। आरबीसी रेस्पायर एनारोबिकली। वैसे रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, लेकिन अगर कोई नया बच्चा बैठा हो उसके लिए मैंने बता दिया माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, भले ही ऑक्सीजन अवेलेबल हो तो एनारोबिक रेस्पिरेशन करना पड़ेगा। चलो बच्चों यहां पे और सुने यार, body keep RBC as a slave, बिल्कुल ठीक यार, अब ये तो चलता है यार। हाँ यहां पे एनारोबिक आ गया। बाकी फिदा नाजिर ने क्या लिख दिया यार, can you more English words. बेटा यहां पे चलिए कोशिश करते हैं यार, आपकी रिक्वेस्ट कितनी हो सकती है। एनीवेज यहां पे लाइफ स्पेन के बारे में ये तो बेटा सीधा सीधा इसमें इंग्लिश हिंदी का तो मुझे कोई चक्कर लगता ही नहीं है। लाइफ स्पेन का मतलब ये in man it is 120 days. अच्छा ये तो हम वापस आ गए, नेक्स्ट स्लाइड पे पहुंचना है ना हमें। नेक्स्ट स्लाइड में यहां पे हीमोग्लोबिन के बारे में लिखा है, बहुत बढ़िया बातें हैं, बहुत शानदार बातें हैं, बहुत प्यारी बातें हैं, बस सुनते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। हीमोग्लोबिन का मतलब ये हुआ amount of haemoglobin is determined by Sahli's hemometer, plus one plus two के सिलेबस में होता है अगर हीमोमेट्री आपको करा रखी हो, या फिर MBBS के फर्स्ट ईयर में सारे काम कराए जाएंगे। चलिए ये NEET का सिलेबस में अब पूछा नहीं जाता है तो जस्ट बता दिया आपको। NEET के हिसाब से याद क्या रखना है, आपको NEET के हिसाब से याद रखना है कि 12 से लेके आपको क्या याद रखना है, आपको याद ये रखना है 12 से लेके 16 ग्राम्स। क्या याद रखना है भाई, 12 से लेके 16 ग्राम, 12 से लेके 16 ग्राम्स। अच्छा यही हीमोग्लोबिन का अमाउंट है, और ये 12 से लेके 16, ये सेम डेटा इससे पहले वाले चैप्टर में भी कहीं लिंक हो रहा है। ये सेम डेटा इससे पहले पहले वाले लेक्चर में रेस्पिरेशन में सेम डेटा अप्लाई होता है किसी चीज के लिए, रेस्पिरेशन में सेम डेटा अप्लाई होता है किसी चीज के लिए। वंशिका सिंह ने यस लिखा, यस 12 टू 16 हमारा ब्रीदिंग का रेट होता है।
12 टू 16 हमारा ब्रीदिंग का रेट होता है। सुयश अरोरा का सबसे पहले आंसर आया है, वेरी गुड यार, एक्सीलेंट बच्चे। अब यहां पे यार ये देखिए कि ये मतलब अभी यार मैं यहां से अगर रैंक अनाउंस कर दूं तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा बच्चों के लिए, अदरवाइज इस सेशन में कुछ बच्चे ऐसे आ गए हैं जिनकी रैंक जो है मतलब अगली बार आपको बिल्कुल सरप्राइज करने वाली है कि यार वो कितनी बढ़िया रैंक देने वाले हैं। चलिए यहां पे यार अभी फिर वही क्या 12 टू 16 बता दिया आपको। अब यहां पे यार ये एवरेज है, मतलब अगर हम लोग फीमेल वाली साइड की बात करते हैं थोड़ा लोअर साइड में लिखा है 12.5 टू 13.5, एनसीईआरटी ने अलग अलग नहीं लिखा हुआ है। मेल में लिखा है तो 14.5 तो 14 टू 16, 12 टू 16। किसी की हेल्थ अच्छी होगी तो उसका मतलब हीमोग्लोबिन सही मिलेगा, और अगर कोई एनीमिक है तो फिर उसके अंदर हीमोग्लोबिन ऑब्वियसली कम मिलेगा। और फीमेल्स में ये आयरन की कमी या फिर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के वजह से भी यार कुछ आयरन कम रहता है, ब्लड कम रहता है, एनीमिया के चांसेस रहते हैं। तो इसलिए आयरन रिच चीजें जैसे स्पिनच है, हाँ इस टाइप की चीजें हमारे खाने में रेगुलर रहनी चाहिए। या फिर नॉनवेज खाते हैं तो फिर लिवर वगैरह जो होता है वो भी यार आयरन रिच होता है। चलिए खैर यहां पे ये अब फ्रॉग में भी लिखा हुआ है, उसकी जरूरत नहीं आपको, तो बस मेन डेटा एनसीईआरटी के हिसाब से ये डेटा याद रखना है, 12 टू 16 ग्राम। आगे ये इंफॉर्मेशन आपको रेस्पिरेशन में पढ़ाई जा चुकी है, लेकिन कोई बच्चा नया हो सकता है इसलिए उसके लिए बता के आगे अगर हम बढ़ें तो यहां पे क्या बताया कि haemoglobin combine with oxygen to form oxy haemoglobin, haemoglobin combined with CO to form carboxy haemoglobin, haemoglobin combined with CO2 to form carbamino haemoglobin, and haemoglobin react with ozone to form oxy sorry methemoglobin. Methemoglobin का मतलब ऑक्सीडाइज्ड हीमोग्लोबिन और ऑक्सीहीमोग्लोबिन का मतलब ऑक्सीजनेटेड हीमोग्लोबिन। ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करना जो है वो ऑक्सीडेशन नहीं होता, क्योंकि आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं होता, क्योंकि आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं होता है। Amount of oxygen is carried out by कितना, यहां पे 20 ml की वैल्यू आपको बता रखी है। अगर वो कैरी करे कितना होता है तो 20 ml, अगर वो पूछे डिलीवर कितना होता है टिश्यू को तो डिलीवर होता है 5 ml, कैरी होता है 20 ml, डिलीवर होता है टिश्यू ml। रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में एक्सप्लेन कर रखा है। आगे आ जाओ भाई बच्चों, आगे हीमोग्लोबिन को लिखा है कॉन्जुगेटेड प्रोटीन या फिर कंपाउंड प्रोटीन। अगर कंपाउंड प्रोटीन की बात करें हमारे पास तो कुछ ऐसे लिखते हैं यार हम लोग कि हमने लिखा हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर में एक कंपोनेंट तो होता है हीम और एक कंपोनेंट होता है इसमें ग्लोबिन, ठीक है। हीम जो होता है वो 5% होता है और ग्लोबिन जो होता है वो 95% होता है।
हीम जो है इसका वो नॉन प्रोटीन पार्ट है। हीम का मतलब ये हुआ कि ये इसका नॉन प्रोटीन पार्ट है। कॉन्जुगेटेड प्रोटीन हम उसी को बोलते हैं जिसमें प्रोटीन के साथ साथ कुछ नॉन प्रोटीन पार्ट भी हो। और अगर हम लोग इसकी बात करते हैं हम लोग, तो ये 95% बता रखा है और ये बताया आपको कि ये इसका प्रोटीन पार्ट है, ये इसका प्रोटीन पार्ट है। ठीक है बच्चों, और ये जो नॉन प्रोटीन पार्ट है इसके लिए एक और वर्ड आपको लिखा हुआ मिल सकता है कि ये हीम जो है ये काइंड ऑफ प्रोस्थेटिक ग्रुप है। ये किसकी तरह मिल रहा है भाई? ये प्रोस्थेटिक ग्रुप की तरह मिलता है। चलिए हीम 5% है, हीम प्रोस्थेटिक ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है, कुछ तो ये बताया। अब यहां पे कुछ और भी लिखा है, देखिए कि heme attaches with globin by coordinate bond, molecular weight 68,000 होता है एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला यहां पे सी थ्री जीरो मतलब थ्री टू एंड हाइड्रोजन जो होता है वो 4816 होता है, ऑक्सीजन 872 होता है, देन ये नाइट्रोजन 780 होता है, सल्फर 8 होता है। कोई जरूरत नहीं यार पूरा फॉर्मूला याद करने की, पूरा फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं आपको, बस ये याद रखना है कि आयरन 4 है, आपको ये याद रखना है कि आयरन 4 है भाई। अब यहां पे आगे और बताएं यार, अब यहां पे हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर में ऐसे समझो कि एक तो आ जाएगा हमारे पास ग्लोबिन, क्या है बच्चों, एक तो है हमारे पास ग्लोबिन, और इस ग्लोबिन के साथ हमने क्या जोड़ दिए, ग्लोबिन के साथ हमने जोड़ दिए 4 हीम, ग्लोबिन के साथ हमने जोड़ दिए 4 हीम। ठीक, ये हीम और ग्लोबिन जो है इसका जो बॉन्ड है ना, ये, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। हीम को ग्लोबिन से जोड़ने वाले बॉन्ड का नाम कोऑर्डिनेट बॉन्ड। यहां पे लिखा आयरन, और आयरन के साथ ही हमने जोड़ दिए कुछ 5 मेंबर्ड स्ट्रक्चर है। आयरन के साथ हमने यहां पे ये कुछ 5 मेंबर्ड स्ट्रक्चर जोड़ दिए। ठीक है, आगे ये जो 5 मेंबर्ड स्ट्रक्चर है इस स्ट्रक्चर का नाम होता है पोरफायरिन। क्या नाम है भाई? 5 मेंबर्ड स्ट्रक्चर का नाम पोरफायरिन। और इस आयरन पोरफायरिन को अगर हम लोग इकट्ठा मिला के बोल दें तो आयरन पोरफायरिन मिला के क्या हो जाएगा? Heme. Iron porphyrin complex is called heme. ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है यहां पे कुछ ऐसा ही स्ट्रक्चर आपको क्लोरोफिल में दिखता है, लेकिन क्लोरोफिल के सेंटर में यहां पे आयरन नहीं आता। क्लोरोफिल के सेंटर में क्या आता है बच्चों? क्लोरोफिल के सेंटर में आता है मैग्नीशियम। याद है, क्लोरोफिल के सेंटर में आता है मैग्नीशियम और हीम के सेंटर में आ रहा है ये आयरन। तो यहां पे यार ये हीम कैसे बन रहा है, हीम को ग्लोबिन से जोड़ देंगे तो हीमोग्लोबिन कैसे बन रहा है, यहां पे आपको छोटा सा स्ट्रक्चर इसका बता, बता दिया आपको। चलिए अब यहां पे ये यहां पे और पॉइंट अगर आपको एक्सप्लेन करें तो ये कुछ स्ट्रक्चर दिखा रखा है, देखिए यहां पे कुछ अलग-अलग कलर ही दिखा दिए। तो इसमें क्या दिखा रखा है कि बीटा चेन्स दिखा रखी है, एक ये, एक ये बीटा चेन दिखा रखी है। एक्चुअली दो अल्फा चेन्स होती हैं, दो बीटा चेन्स होती हैं। एक ये बीटा चेन है, एक ये बीटा चेन है, एक अल्फा चेन ये आ गई है और एक अल्फा चेन ये आ गई है। ठीक, यहां पे आप ये देखिए, ये इधर ये आयरन दिखा रखा है, ये आयरन दिखा रखा है, ये आयरन दिखा रखा है, ये आयरन दिखा रखा है। तो एक हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर में ऑब्वियसली चार हीम है, तो चार आयरन आ जाएंगे। हाँ, एंड चार आयरन के साथ या हीम के साथ वो ग्लोबिन का लगा हुआ स्ट्रक्चर दिखा रखा है। यहाँ पे ग्लोबिन, ये पूरा स्ट्रक्चर जो आपको रंगीन सा दिख रहा है, ये पूरा स्ट्रक्चर ग्लोबिन है। ग्लोबिन में दो अल्फा चेन्स होती है, दो बीटा चेन्स होती है, अभी समझाएंगे आगे। और ये क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है। अगर हीमोग्लोबिन को, अगर आप लोगों को याद हो कि प्रोटीन का कंफर्मेशन, तो प्रोटीन के कंफर्मेशन में ये हमारे पास प्राइमरी लेवल होता है, सेकेंडरी लेवल होता है, टर्शरी लेवल होता है, क्वाटरनरी लेवल होता है। तो अगर हम लोग हीमोग्लोबिन की बात करें, हीमोग्लोबिन क्वाटरनरी स्ट्रक्चर शो करता है और मायोग्लोबिन टर्शरी स्ट्रक्चर शो करता है। मायोग्लोबिन का टर्शरी स्ट्रक्चर होता है, हीमोग्लोबिन का क्वाटरनरी स्ट्रक्चर होता है। चलिए बच्चों, इसको भी अगर हम लोग आगे और बताएं तो यहां लिखा है कि हीमोग्लोबिन क्वाटरनरी स्ट्रक्चर शो करता है। अब हीमोग्लोबिन में या ग्लोबिन में ये या तो लिखा है फोर पॉलीपेप्टाइड चेन या लिखा है two pairs of polypeptide chain. क्या बोला है? या तो फोर पॉलीपेप्टाइड चेन बोला है या फिर two pairs of polypeptide chain. अगर अल्फा चेन की बात करते हैं तो यहां पे 141 अमीनो एसिड्स हैं, और अगर हम लोग बाकी तीनों में से किसी चेन की भी बात करते हैं तो बाकी तीनों में अगर आप लोग इकट्ठा लिख दो तो तीनों में से किसी को भी लो तो 146 अमीनो एसिड। एक लिखा है H B A, H B A का मतलब ए वन। ये हमारी हीमोग्लोबिन में ए फॉर एडल्ट, और एडल्ट में ए वन जो होता है वो मेन फ्रैक्शन है, वो मेन मिलता है। यहां पे दो अल्फा चेन्स हैं, दो बीटा चेन्स हैं। अगर हम लोग हीमोग्लोबिन ए टू पे आते हैं, दो अल्फा चेन्स हैं और दो डेल्टा चेन्स हैं। अगर हम लोग हीमोग्लोबिन एफ पे आते हैं, F stand for foetus, F stand for foetus, और यहां पे दो अल्फा चेन्स आ रही हैं, दो गामा चेन्स आ रही हैं। ठीक, अब यहां पे अगर ये एस लिखा है तो S stand for S C A. S C A अभी अगली स्लाइड में आपको लिखा मिल जाएगा, सिकल सेल एनीमिया एक बीमारी होती है। ठीक, यहां पे दो अल्फा चेन्स हैं और दो बीटा चेन्स हैं, लेकिन यहां वाली बीटा चेन के ऊपर हमने लिख दिया एन, एन का मतलब नॉर्मल, और इस वाली बीटा चेन के ऊपर हमने लिख दिया एस, एस का मतलब डिफेक्टिव, एस का मतलब डिफेक्टिव है, एस का मतलब सिकल शेप्ड एनीमिया, इसलिए इसको लिख दिया हमने एस। चलिए बच्चों, यहां पे आप लोगों के आंसर मैं देखता जा रहा हूं, बिल्कुल सही आंसर चल रहे हैं, नाम मैं बोल नहीं पा रहा हूं क्योंकि बस मैं सेशन कंप्लीट कर दूं उसके बाद नाम बोलता हूं आप लोगों के। चलिए बच्चों, यहां पे हमारे पास आगे क्या आ रहा है, सिकल सेल एनीमिया में दिखा रखा है कि ये तो नॉर्मल आरबीसीज हैं जिनकी शेप आपको परफेक्ट दिख रही है, और ये दिखा रखी है आपको सिकल शेप्ड आरबीसी, मतलब ये कुछ इरेगुलर शेप आ गई है, ऑक्सीजन की कमी में सिकल शेप आरबीसीज बनती हैं।
अब हो क्या रहा है, सिकल सेल एनीमिया का मतलब it is a disease caused by gene mutation. ये जो जीन म्यूटेशन वर्ड लिखा है ना, अगर आप लोगों को प्लस टू में जेनेटिक्स आप लोगों ने पढ़ रखी हो तो जीन म्यूटेशन का मतलब यहां पे पॉइंट म्यूटेशन है, क्योंकि इसमें क्या होना है, एक आध नाइट्रोजनस बेस ही तो चेंज होता है। एनसीईआरटी ने मॉलिक्यूलर वाले चैप्टर में दे रखा है आपको पॉइंट म्यूटेशन या फिर gene mutation. And it is very common in tropical Africa, malaria infested area. दुनिया के ऐसे हिस्से जहां पे मलेरिया का इंफेस्टेशन बहुत ज्यादा है, वहां पे ईश्वर ने इसका नेचुरल सिलेक्शन कर रखा है। मतलब ये कि sickle cell anaemia has advantage over malaria. Sickle cell anaemia has advantage over malaria. जिन लोगों को सिकल सेल एनीमिया होता है उनको मलेरिया नहीं होता, क्योंकि सिकल शेप्ड आरबीसीज के अंदर, सिकल शेप्ड आरबीसीज के अंदर फीमेल एनोफिलीज सर्वाइव नहीं कर पाता है। सही है गलत है बताओ भाई, यस और नो? अरे यस और नो? सिकल सेल्ड आरबीसीज के अंदर फीमेल एनोफिलीज सर्वाइव नहीं कर पाता है। करण चौहान क्यों नो लिखा आपने, सही तो बोला मैंने। शिफा आफरीन ने लिखा यस, गायत्री ने भी यस लिखा, वंशिका ने भी यस लिखा। आंसर आएगा सिकल शेप्ड आरबीसीज के अंदर प्लाज्मोडियम सर्वाइव नहीं कर पाता है, क्योंकि मलेरिया का कॉजेटिव प्लाज्मोडियम होता है, मलेरिया का कॉजेटिव फीमेल एनोफिलीज नहीं होता। फीमेल एनोफिलीज तो हमें काट के निकल लेगा, मलेरिया डाल के हमारे अंदर निकल लेगा, स्पोरोजोइट हमारे अंदर डाल के निकल लेगा। आ गया याद? इसी को सिली मिस्टेक बोलते हो भाई आप लोग। फीमेल एनोफिलीज जो है वो कॉजेटिव नहीं है, वो इसके लिए वेक्टर की तरह काम करता है, वो इसको स्प्रेड करता है, इसको कॉज करता है ये प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम की कहानी है बच्चों। ग्लूटामिक एसिड यहां पे अगर मैं कुछ नंबर लिखूं, यहां पे लिखा वन, यहां लिखा टू, यहां लिखा थ्री, यहां लिखा फोर, यहां लिखा फाइव, ये सिक्स है, ये सेवंथ है। ये सिक्स में हमने लिखा यहां पे जी और इसके बाद लिख दिया वी। यहां लिखा हमने नॉर्मल, नॉर्मल चेन में आएगा जी, और ये जो सिकल सेल एनीमिया है इसकी चेन में आएगा वी। जी अल्फाबेटिकली जी पहले आता है और अल्फाबेटिकली वी बाद में आता है। तो आपको यह याद रखना है कि नॉर्मल कंडीशन में जी मिलता है और डिफेक्टिव कंडीशन में वी मिलता है। G stand for glutamic acid, V stand for valine. अब यहां पे बहुत शानदार सवाल मैं आपसे पूछने वाला हूं। सवाल यहां पे ये, पहले बात पूरी कर दूं कि सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है कि बीटा चेन की सिक्स पोजीशन के ऊपर ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलीन आ जाता है, और ये जो लीनियर चेन आती है, इस लीनियर चेन को हम लोग क्या बोलते हैं, इस लीनियर चेन को बोलते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर।
इस लीनियर चेन को बोलते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर। तो अब सवाल यह है कि सिकल सेल एनीमिया जो है वो हीमोग्लोबिन के प्राइमरी स्ट्रक्चर को डैमेज करता है, सेकेंडरी को डैमेज करता है, टर्शरी को चेंज करता है, या फिर क्वाटरनरी को चेंज करता है, या सबको चेंज करता है। Sickle cell anaemia primary structure को चेंज करता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर को चेंज करता है, टर्शरी स्ट्रक्चर को चेंज करता है, या फिर क्वाटरनरी को चेंज करता है। और सबसे पहले आंसर आया सुयश का, बिल्कुल सही जवाब है इनका, क्योंकि अगर प्राइमरी बदल जाएगा तो आगे सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी सब बदल जाएंगे। ओलंपियाड्स का आया हुआ क्वेश्चन है, बायो ओलंपियाड्स का आया हुआ क्वेश्चन है, प्राइमरी के बदलते ही सब बदल जाएंगे। और सुयश के बाद Shifa Afreen all structure, Vivek Kumar all, Karan Chauhan all, Sumit Goyal all. चलिए यार बच्चों, आप लोगों ने, अंशिका ने क्वाटरनरी लिखा लेकिन चलिए उन्होंने डिलीट कर दिया, कोई बात नहीं यार, अब पता चल गया ना कि सबको बदलेगा। यहां पे एक हीमोग्लोबिन सी भी लिखा है यार, हाँ अनयूजुअल टाइप है basically. Glutamic acid is replaced by lysine at the six position. Haemoglobin G भी एक टाइप होता है, glycine replace the glutamic acid at six position. चलिए ये इंफॉर्मेशन यार सबके लिए नहीं है, ये इंफॉर्मेशन सबके लिए नहीं है, ये इंफॉर्मेशन यार है रैंक वन से लेके टेन वालों के लिए। रैंक वन से लेके टेन तक कोई टारगेट कर रहा है उसके लिए, अदरवाइज बाकी के लिए सिकल सेल एनीमिया की इंफॉर्मेशन इतनी काफी है कि बीटा चेन में छठे नंबर पे ग्लूटामिक एसिड को वैलिन रिप्लेस कर देता है। और यहां पे बताया क्या जिन लोगों को सिकल सेल एनीमिया होता है उन लोगों को मलेरिया नहीं होता है। और अंशिका सिंह के जवाब से मेरा दिल खुश हो गया कि यार बच्चों इतना ही कॉन्फिडेंस होना चाहिए, इतना ही कॉन्फिडेंस होना चाहिए यार कि मेरी रैंक आएगी। हाँ अंशिका सिंह ने भी यार बोल दिया कि मेरी रैंक आएगी, बिल्कुल यार वंशिका अंशिका मुझे तो यार बहनें लगती हैं जैसे चिंकी मिंकी आती हैं। हाँ चलिए एनीवेज यहाँ पे ये गायत्री ने भी यार बोल दिया, अब तो यार लंबी लिस्ट हो गई यार, बिल्कुल यार। तो चलिए यार यहां पे ये बिल्कुल यार यहां पे सुमित गोयल ने बोला haemoglobin F has more affinity towards oxygen. बिल्कुल हीमोग्लोबिन एडल्ट के रिस्पेक्ट में फीटल हीमोग्लोबिन की एफिनिटी ज्यादा होती है, इसीलिए, इसीलिए वो लेफ्ट में दिखेगा आपको। चलिए यार अब यहां पे कुछ और बता दूं आपको सिकल सेल एनीमिया के लिए यार, फिर यार मुझे यहां पे थोड़ी सी जगह, चलिए मुझे आगे बढ़ने में जगह मिल जाएगी जल्दी, बस खत्म होने वाला। अब यहां पे यार सुनो, अगर हम लोग यार ये बोले कि सिकल सेल एनीमिया, तो सिकल सेल एनीमिया कैसी यार, एक तो बताया आपको जीन म्यूटेशन का एग्जांपल है, एक बताया आपको पॉइंट म्यूटेशन का एग्जांपल है, ठीक है। दूसरा आपको अगर आपने पढ़ रखा हो कि ये लीथल जीन को रिप्रेजेंट करता है, मतलब अगर किसी का जीनोटाइप ये है H B S H B S, मतलब अगर कोई सिकल सेल एनीमिया के लिए होमोजाइगस है तो सिकल सेल एनीमिया से उसकी डेथ हो जाएगी, सिकल सेल एनीमिया से ही डेथ हो जाएगी, मलेरिया नहीं यार, सिकल सेल एनीमिया से डेथ हो जाएगी।
लीथल जीन के अलावा यहां पे कोडोमिनेंस भी आता है, कोडोमिनेंस भी आता है, क्योंकि अगर हेट्रोजाइगस है तो आरबीसी नॉर्मल भी आती है, आरबीसी सिकल शेप भी आती है। यहां पे प्लियोट्रॉपिज्म भी होता है, यहां पे प्लियोट्रॉपिज्म भी होता है। प्लियोट्रॉपिज्म का मतलब जहां पे एक जीन के मल्टीपल फिनोटिपिक इफेक्ट होते हैं, जहां पे एक जीन के मल्टीपल फिनोटिपिक इफेक्ट होते हैं उसको प्लियोट्रॉपिज्म बोलते हैं। और एक और बत, बता दें आपको कि ये जो है नेचुरल सिलेक्शन में भी आता है, और नेचुरल सिलेक्शन का टाइप अगर आप लोगों को याद हो एनसीईआरटी में प्लस टू में दे रखा है, इट इज स्टेबलाइजिंग में आएगा। और स्टेबलाइजिंग का मतलब क्या होता है, स्टेबलाइजिंग में वो ये कहता है कि जहां पे मीन वैल्यू बढ़ती है, जहां पे मीन वैल्यू बढ़ती है, ग्राफ को ऐसे पीक को आगे बढ़ा के दिखाएगा वो, जहां पे मीन वैल्यू बढ़ती है उसको स्टेबलाइजिंग बोलते हैं। तो यहां पे यार ये एक तो बेबी के वेट का एग्जांपल आता है कि यार थ्री पॉइंट या थ्री के जी के आसपास वाले बेबी जो होता है उनका सर्वाइवल रेट ज्यादा होता है, जिनका वेट ज्यादा होता है उनकी डेथ के चांस ज्यादा है, जिनका वेट कम होता है उनका भी डेथ का चांस ज्यादा होता है। चलिए नेचुरल सिलेक्शन की जरूरत नहीं है फिलहाल यहाँ पे। वैसे वंशिका सिंह ने आंसर कर दिया, एक जीन मल्टीपल वर्क काफी लोगों ने आंसर कर दिया। यार मजा आ रहा है, यार मजा आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। Autosomal recessive, yes, sickle cell anaemia is a kind of autosomal recessive disease. मतलब ये कि जीन जो है वो ऑटोसोम्स के ऊपर है और रिसेसिव स्टेट में कैरी होती है। और पेडिग्री भी दे रखी है एनसीईआरटी ने इसकी, एनसीईआरटी ने इसकी पेडिग्री दे रखी है बच्चों जेनेटिक्स वाले पार्ट में। चलो यार अब एक काम करते हैं यार, अब तो बस चीजें कंप्लीट ही होने पे हैं, तो अगर हम लोग कंप्लीट होने पे हैं तो यार यहां पे सिकल सेल एनीमिया तो बता दिया, बस हीमोपोइसिस बताते हैं यार। हीमोपोइसिस में अगर हम लोग पोइसिस वर्ड बताएं यार बच्चों, पोइसिस वर्ड का मतलब पता है किसी को? पोइसिस का मतलब ही तो फॉर्मेशन होता है, पोइसिस का मतलब फॉर्मेशन, और हीम किसके लिए आता है? ब्लड के लिए। तो हीमोपोइसिस का मतलब ब्लड फॉर्मेशन, और एरिथ्रोपोइसिस अगर दे दे तो आरबीसी फॉर्मेशन, एरिथ्रोपोइसिस मतलब आरबीसी फॉर्मेशन। और एरिथ्रोपोइसिस के साथ एक नाम हमने लिंक कर दिया एरिथ्रोपोइटिन। एरिथ्रोपोइटिन का मतलब ये एक रीनल हार्मोन है। देखो यहां पे क्या दे रखा है, किडनी, किडनी मतलब रीनल हार्मोन। इसने एक एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन जो है ब्लड में डाला और ब्लड उस हार्मोन को लेके चला गया किसके पास, यहां पे बोन मैरो के पास, और उसने बोन मैरो को स्टिमुलेट कर दिया कि भैया आरबीसीज बनाओ, और यहां पे देखो धड़ाधड़ आरबीसीज ऐड हो गई यहां पे, ठीक है, यहां पे इसने आरबीसीज ऐड कर दी। तो आरबीसीज के फॉर्मेशन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल हार्मोन है उसका नाम एरिथ्रोपोइटिन, और आरबीसी फॉर्मेशन के लिए टर्म है एरिथ्रोपोइसिस। विटामिन सी मतलब एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन बी ट्वेल्व मतलब folic acid, sorry cyanocobalamin, and vitamin ये B nine is folic acid. ये फॉलिक एसिड अगर लिखा है ना, इसका नाम पता है आप लोगों को, फॉलिक एसिड होता है बी नाइन, काफी इंपॉर्टेंट है। और ये जो बी ट्वेल्व है, ये बी ट्वेल्व को बोलते हैं हम लोग साइनोकोबालामिन। ये साइनोकोबालामिन को हम बोलते हैं आरबीसी मैच्योरेशन फैक्टर। इसके बिना आरबीसी मैच्योरेट या फिर मैच्योर नहीं होती है।
और ये साइनोकोबालामिन के बारे में हमने आपको चीजें पहले बता रखी है कि ये एक्सट्रिंसिक फैक्टर है, डाइजेशन वाले चैप्टर में पढ़ा दिया था, ये एक्सट्रिंसिक फैक्टर है, ठीक है। अब और सुनो यार, यहां पे आगे लिखा है कि stem cells responsible for RBC formation are known as myeloblast, क्योंकि माइलो वर्ड जो आता है ना, ये माइलो वर्ड आता है बोन मैरो के लिए, माइलो वर्ड आता है बोन मैरो के लिए। तो बोन मैरो की सेल जिनसे आरबीसीज बनती है उनको हमने माइलोब्लास्ट बोल दिया, या फिर हीमोसाइटोब्लास्ट बोल दिया, या फिर हीमोसाइटोब्लास्ट बोल दिया। आरबीसी बनती कहां है भाई? Site of formation. अगर हम लोग एम्ब्रियो की बात करें, अगर हम लोग फीटस की बात करें, अगर हम लोग एम्ब्रियो की बात कर रहे हैं भाई, तो या तो आपको मीजोडर्म चॉइस देगा या फिर आपको योक सेक देगा। योक सेक के बारे में एक और पॉइंट बता दें यहां पे, फर्स्ट ब्लड सेल, हमारे सर्कुलेशन में ब्लड की पहली सेल जो आती है ना, वो योक सेक कंट्रीब्यूट करता है। हमारे ब्लड सर्कुलेशन में हमारे जब ब्लड बनता है तो पहली ब्लड सेल योक सेक से आती है, पहली ब्लड सेल योक सेक से आती है। फिर ये बोन मैरो से भी आरबीसीज बनती है, स्प्लीन से भी बनती है, लेकिन अगर आपको इन सब में से एक आंसर करना हो तो मेन आंसर लिवर। अगर आपको ये सारी चॉइस दे रखी हो कि एम्ब्रियो में ब्लड कहां बनता है, तो फिर फेवरेट स्ट्रक्चर जो आपका आंसर बनेगा वो लिवर आंसर करेंगे। ये कन्हैया कुमार को आप क्या सूझा, इन्होंने सेशन के एंड में आके हाई कर दिया। चलिए हेलो, मैं भी हाई कर देता हूं आपको। शिफा आफरीन ने मेनली लिवर। ज्यादातर बच्चे बिल्कुल फोकस्ड हैं, फालतू मैसेज के ऊपर ध्यान ही दे रहे, नहीं दे रहे हैं। मतलब आप लोग को ऑनलाइन पढ़ने के पूरे एटिकेट्स पता हैं। neetveda की ऑडियंस जो यार कितनी डिसिप्लिन्ड है ये देख के अच्छा लगता है। neetveda की जो ऑडियंस है कितनी डिसिप्लिन्ड है ये देख के अच्छा लगता है। कोई फालतू मैसेज नहीं, हाँ बिल्कुल सीरियस टीचिंग, जैसे क्लास चल रही हो बिल्कुल ऐसा माहौल आता है आपकी क्लास में, आपके इस सेशन में यार बिल्कुल क्लास वाला माहौल आता है। इसलिए बाकी और बच्चों को भी आप लोग इनवाइट कर सकते हैं कि भैया फालतू मैसेज से बचिए, हाँ यहां पे आप पढ़िए। तो चलिए खैर वो तो सब आप कर ही रहे होंगे यार, मैं बार बार बोलता हूं अच्छा नहीं लगता। अब यहां पे अगर हम लोग एडल्ट की बात करें तो एडल्ट में क्या आएगा? एडल्ट में आएगा red bone marrow of long bones. क्या आएगा भाई? Red bone marrow of long bones, क्योंकि बर्थ के बाद मीजोडर्म बचेगा नहीं, बर्थ के बाद योक सेक बचेगा नहीं। ये स्प्लीन और लिवर जो है ना, बर्थ के बाद ये हीमोलाइटिक हो जाते हैं। बर्थ से पहले हीमोपोइटिक हैं, बर्थ के बाद these structures become haemolytic. इसका मतलब बर्थ के बाद तो स्ट्रक्चर ही हमारे पास रेड बोन मैरो बचा। और ब्लड को हम लोग बना के एक काम करते हैं यार, कुछ को तो सर्कुलेशन में रखते हैं, लेकिन कुछ को हम लोग रिजर्व में भी रखते हैं। और रिजर्व कहां रखते हैं? बैंक में रखते हैं यार। कुछ पैसा फालतू हो गया हमने बैंक में रख दिया यार। तो ऐसी ब्लड भी हमारे पास बहुत कीमती चीज है, कुछ फालतू हो गया हमने बैंक में रख दिया। तो हमारी बॉडी का ब्लड बैंक कौन है? हमारी बॉडी का ब्लड बैंक स्प्लीन।
हमारी बॉडी का ब्लड बैंक स्प्लीन। तो यहां पे लिख दिया यार कि रिजर्वायर जो है वो स्प्लीन है। और लास्ट इंफॉर्मेशन में आपको यहां पे, मतलब इस स्लाइड पे बस दो, अ, मुझे चीजें और एक्सप्लेन करनी है। अगर मैं आपको आरबीसीज के डिस्ट्रक्शन के बारे में पॉइंट बता दूं, आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन में एक तो यह बोला जाता है कि आरबीसी के लिए ग्रेवयार्ड क्या है। बच्चों आंसर करो भाई, आरबीसी के लिए ग्रेवयार्ड क्या है भाई? Graveyard of RBC, yes, graveyard of RBC spleen. अब ये मान लीजिए एक परसेंट आरबीसी पर डे बनती है, एक परसेंट आरबीसी पर डे बनती है और एक ही परसेंट डिस्ट्रॉय हो जाती है, तो वन परसेंट फॉर्मेशन है, वन परसेंट डिस्ट्रक्शन है, आरबीसी का नंबर मेंटेन। लेकिन मलेरिया पैरासाइट आरबीसी की तो बैंड बजाता है जब आरबीसी साइकिल चलता है, तो इसका मतलब ये कि मलेरिया के केसेस में ये पांच परसेंट तक डिस्ट्रक्शन हो जाता है पर डे। अगर मलेरिया के केसेस में पांच परसेंट पर डे ब्रेकडाउन हो रहा है और फॉर्मेशन एक ही परसेंट का है, तो इसका मतलब ग्रेजुअली आरबीसी का नंबर फॉल करेगा और बंदा जो है उसकी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट मीट आउट नहीं हो पाएगी। जब उसकी बॉडी की ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट मीट आउट नहीं हो पाएगी तो उसकी फेयरवेल हो जाएगी, उसकी डेथ हो जाएगी। चलिए अब यहां पे यार और पॉइंट मैं आपको अगर बता दूं, डिस्ट्रक्शन बताया, थोड़ा सा और समझिए यार। ये जो हमारे पास ओल्ड आरबीसीज हैं, अगर मैंने एक बार लिखा सेनाइल, सेनाइल का मतलब ओल्ड आरबीसीज, या फिर डिफेक्टिव आरबीसीज जो होती है उनका भी यही होगा। इनको हम लोग कहां भेज रहे हैं, यहां पे हमने दिखा दिया कि ये स्ट्रक्चर स्प्लीन और लीवर कंबाइन करके दिखा दिया। अब यहां पे हीमोग्लोबिन है, अब ये आरबीसीज के हीमोग्लोबिन में क्या होगा, एक तो इसका ग्लोबिन वाला कंपोनेंट आएगा और ग्लोबिन वाले कंपोनेंट का हो जाएगा ब्रेकडाउन, ग्लोबिन वाले कंपोनेंट का हो जाएगा ब्रेकडाउन प्रॉपर, लेकिन इसका एक पार्ट आएगा हीम, हीम वाले पार्ट का ब्रेकडाउन नहीं हो, आ, हो पाता। इसका जो आयरन है, इसका आयरन जो है वो तो आ जाएगा रिसाइकल में, उसकी तो रिसाइकलिंग हो जाएगी, लेकिन एक इसका पिगमेंट वाला पार्ट है, एक इसका पिगमेंट वाला पार्ट है। पिगमेंट के नाम क्या है? पिगमेंट के नाम है बिलीरुबिन। पिगमेंट के नाम क्या है? बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। ये जो बिलीरुबिन बिलीवर्डिन है, इनमें बिलीवर्डिन भी बिलीरुबिन भी कन्वर्ट होता रहता है, और बिलीरुबिन जो है कुछ तो ऐसा होगा जो कि गट में आ जाएगा, और जो गट में आएगा वो कन्वर्ट हो जाएगा स्टर्कोबिलिन में, और स्टर्कोबिलिन जो होता है ये फीसिस के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। फीसिस का जो येलो ब्राउन कलर होता है, फीसिस कलर येलो ब्राउन, वो किसकी वजह से हो रहा है? वो आ रहा है स्टर्कोबिलिन की वजह से। और स्टर्कोबिलिन किसकी, किससे आ रहा है? स्टर्कोबिलिन हीमोग्लोबिन के टूटने से आ रहा है। स्टर्कोबिलिन हीमोग्लोबिन के टूटने से आ रहा है। इसका कुछ फ्रैक्शन ऐसा है जो कि किडनीज में आएगा ब्लड के थ्रू, जो कि किडनीज में आएगा, और जो किडनी में पहुंचेगा वो फिर यूरिन के साथ निकलेगा, और जो यूरिन के साथ पिगमेंट निकलता है उसका नाम है urochrome. Uro stand for urine and chrome stand for pigment. तो यूरिन के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल पिगमेंट का नाम यूरोक्रोम, और यूरोक्रोम भी हीमोग्लोबिन का डेरिवेटिव है। हमारे फीकल मैटर के पिगमेंट का नाम स्टर्कोबिलिन, वो भी हीमोग्लोबिन का डेरिवेटिव है। बिलीरुबिन, बिलीविडिन, ये भी हीमोग्लोबिन के डेरिवेटिव है। तो ये सारे वेस्ट पिगमेंट्स हैं, हमारी बॉडी से निकलने होते हैं, हीम के डेरिवेटिव है या फिर हीमो, हीमोग्लोबिन के डेरिवेटिव है। बस एक लास्ट इंफॉर्मेशन मैं आपको बता के सेशन एंड करूं। यहां पे बच्चों एक सवाल तो आपको वो ये देगा। अब यहां पे इंपॉर्टेंट सी बातें डिस्कस कर दें कुछ यार सेशन के एंड में। अगर आरबीसी को हम लोग हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखें तो क्या हो जाएगा? हीमोलाइसिस हो जाएगा। हीमोलाइसिस का मतलब ये कि आरबीसी बस्ट कर जाएंगे क्योंकि पानी अंदर आ जाएगा। अगर आरबीसीज को, अगर आरबीसीज को हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखें तो आरबीसीज श्रिंक हो जाएंगे, और अगर श्रिंक हो जाएंगी उसके लिए क्या टर्म लेते हैं, उसको बोलते हैं क्रीनेशन, उसको बोलते हैं क्रीनेशन। और देख लो भाई, और पॉइंट है हमारे पास ये कि प्लाज्मा जो है in relation to blood cell, plasma in relation to blood cells. अब चॉइस है आपके लिए, हाइपोटोनिक है या फिर हाइपरटोनिक है। ये आप लोग करेंगे। ये neetveda जो है इसका जो टेलीग्राम ग्रुप है आप उस पे आंसर करना इसको, neetveda के टेलीग्राम ग्रुप पे आंसर करना। मेरे यार उधर लिखने तुम देते नहीं हो, यहां पे पहले आंसर करना शुरू कर देते हो यार। मुझे टेलीग्राम ग्रुप को भी पॉपुलर करना है यार, मुझे बच्चों को उधर भी जोड़ना है यार, जिससे मैं उनको असाइनमेंट दे सकता हूं, दे सकूं। यहां पे मैं आपको असाइनमेंट कैसे दूंगा यार। चलिए आप जुड़ते रहना, आप जोड़ते रहना। आइसोटोनिक होगा भाई, अगर हाइपो होगा तो ब्लड सेल फट जाएंगी, अगर हाइपर होगा तो ब्लड सेल श्रिंक हो जाएंगी। इसलिए ईश्वर ने, भगवान ने, अल्लाह ने, खुदा ने क्या कर रखा है, बड़ी बढ़िया तरीके से बॉडी को डिजाइन कर रखा है। Plasma in relation to body cells is isotonic. चलिए लास्ट इंफॉर्मेशन मैं आपको और बता दूं, यहां पे लास्ट इंफॉर्मेशन है हमारे पास एक कि एक नाम आता है हमारे पास रोलेक्स कॉलम। क्या नाम है बच्चों? R A U L E A U X, Rouleaux columns.
रोलेक्स कॉलम्स का मतलब ये हो गया हमारे पास, ये आरबीसीज बनाई और ये आरबीसीज का हमने एक के ऊपर एक रख दिया, जैसे कॉइन एक के ऊपर एक रख दिए, तो स्टैक्स बोल सकते हैं हम लोग, या फिर और क्या बोल सकते हैं, piles of RBCs, stacks of RBCs या फिर पाइल्स ऑफ आरबीसीज। क्या बोलेंगे भाई? स्टैक्स ऑफ आरबीसीज या फिर पाइल्स ऑफ आरबीसीज, इसको हम लोग रोलेक्स कॉलम्स बोलते हैं। ठीक है बच्चों, जितने लोग भी सेशन अटेंड कर रहे हो, जितने लोग भी सेशन अटेंड कर रहे हो, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि यहां पे ये बताना कि यार ये जो हमारा neetveda का चैनल चल रहा है या ये जो हमारे सेशन चल रहे हैं, इसमें ये बताइए कि आप लोगों को यार जोक्स चाहिए बीच में, आप लोगों को यार ये हल्का फुल्का गाने बजाने, मजाक, डांस वांस वो चाहिए, या फिर आपको सीरियस टीचिंग अच्छी लगती है? आप लोगों को सीरियस टीचिंग अच्छी लगती है या फिर वो गाना बजाना या फिर ये कुछ डांस वांस वो अच्छा लगता है? मतलब मैं कोशिश करूंगा, मुझे आता तो नहीं, हाँ, लेकिन ये कि अगर आप कहोगे नहीं यार वही अच्छा लगता है यार, मजाक डेढ़ घंटा बैठना मुश्किल हो जाता है, हाँ, तो फिर आप लोगों से यार मैं कुछ कोचिंग लूंगा, आप लोगों से यूट्यूब के लेसन लूंगा। Serious teaching, serious teaching, serious teaching, serious teaching, तो यार सीरियस टीचिंग यार इस चैनल पे तो चल ही रही है यार। हाँ चलिए, फिर तो इसका मतलब ये कि बाकी और चैनल के भी जो सब्सक्राइबर हैं जिनको सीरियस टीचिंग रिक्वायर्ड है, जिनको बीच में यार और बातें अच्छी नहीं लगती हैं, तो फिर तो इसका मतलब वो लोग भी आगे जुड़ते रहेंगे, फिर तो अच्छे की उम्मीद करी जा सकती है। और फिर तो यार इसका मतलब अगर सीरियस टीचिंग है तो बहुत बढ़िया बढ़िया रैंक्स भी आने वाली हैं। ठीक है ना। एक काम और करने वाले हैं यार आप लोगों के लिए, हम बहुत जल्दी जो है हम आपके लिए एक बहुत बढ़िया टेस्ट सीरीज लेके आने वाले हैं। हम बहुत जल्दी एक बहुत बढ़िया टेस्ट सीरीज लेके आने वाले हैं आप लोगों के लिए, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज। यहां पे पढ़ रहे हो, हमारे टेस्ट दो, उसका स्कोर करो यार, फिर देखते हैं यार कैसा मजा आता है यार। गायत्री सेशन प्ले कर देना बेटा, रिपीट द क्वेश्चन का क्या मतलब है यार, थोड़ा सा बैक करिए, आपको दोबारा सुनाई आ जाएगा। चलिए, टेस्ट सीरीज की रिक्वायरमेंट है बच्चों आप लोगों को, अरे वाह बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है आप लोगों का, एमिंग हाई बिल्कुल यार। विजय कुमार बायोटोनियंस नहीं भाई, NEET विद नहीं, अ, मतलब ये NEET करो ना, एम्स चलो ना। हाँ यहाँ पे बायोटोनियंस हैं तो अच्छी बात है, बायोटोनिक्स भी अच्छा चैनल है, वानी मैम अच्छा पढ़ाती हैं, हाँ आप उसको भी देख सकते हो बिल्कुल। वानी मैम इज बेस्ट है, बिल्कुल वानी मैम बहुत अच्छी हैं भाई। यस, यहाँ पे यार जो है Asif sir is the best, thank you बेटा, thank you. Why did you leave Allen, यार ये सवाल मुझे रोज परेशान करता है और इसका रोज मैं आपको जवाब देता हूं। चलिए आज छोड़ दूं, मॉन्स्टर बैश इसने स्पैम, स्पैम करना शुरू कर दिया, जिससे यार पूरे इंडिया को पढ़ा सकूं यार, जिससे दुबई के बच्चों को पढ़ा सकूं, जिससे इंडियन फैमिलीज जहां जहां सेटल्ड हैं वो बाहर के कंट्री में बड़ी परेशान रहती हैं कि उनको कोचिंग नहीं मिल पाती। जो मिडिल ईस्ट में बहुत सारे इंडियंस रहते हैं, हम सेशन करते हैं, बच्चे हमारे साथ जुड़ते हैं, बात करते हैं, कोई दुबई से है, कोई कतर से है, कोई शारजा से है, वहां से आप बच्चे बताते हैं कि यार ये आप डेली बताते हो, चलिए यार आज नहीं बताएंगे ना। हाँ अब ये कोई ना कोई नया बच्चा आ जाता है, या तो इरिटेट करने के लिए पूछते होंगे यार।
वंशिका सिंह ने इतने यार प्यार भरे यार मुझे जवाब दे दिया। अब यहाँ पे ये सर लेकिन बच्चे तो सिर्फ 19 हैं, मॉन्स्टर बैच। बेटा बच्चे अभी पता क्या होता है, कोई भी चीज जब शुरू होती है ना, हाँ तो बहुत थोड़ी चीजों से शुरू होती है, लेकिन ग्रेजुअली वो कितनी बड़ी होती चली जाती है। कोई भी चीज एक दिन में बड़ी नहीं होती यार। जेस्टेशन पीरियड भी 9 मंथ का होता है, बेबी की डिलीवरी में भी 9 मंथ का टाइम लगता है। आप तो बायोलॉजी के स्टूडेंट हो, अगर एक पेड़ लगाओगे तो अगले दिन उससे फल नहीं मिलने लगेंगे यार। हाँ उसके लिए भी टाइम होता है। बड़ी क्रांति की शुरुआत हुई है यार, तो क्रांति में टाइम लगता है यार। हाँ क्रांति में टाइम लगता है, मतलब कोई रेवोल्यूशन नहीं है, एवोल्यूशन है। हाँ तो बॉन्ड से ये बूंद बूंद से सागर बढ़ेगा यार, बूंद बूंद से सागर बढ़ेगा। हाँ इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि बच्चे कितने हैं यार। अगर एक बच्चा भी है ना और उसने रैंक ला दी यार, तो पढ़ाना कामयाब है भाई। अगर एक बच्चे ने भी रैंक ला दी तो कामयाब है। चलिए थैंक यू वेरी मच यार। हाँ अभी यहाँ पे सेशन कंप्लीट करते हैं। हाँ विवेक राय सर कहाँ हैं? विवेक राय सर यार ये तो मुझे लग रहा है कोई बच्चा जानबूझ के परेशान करने के लिए आया है। इसने अपना नाम भी बदल रखा है, मॉन्स्टर टाइप नाम रखा है, लेकिन बच्चा तो प्यारा ही होगा यार, मॉन्स्टर तो नहीं बोलूंगा इसको मैं। बाकी चलिए कोई बात नहीं बेटा, आप भी मतलब ये कि आप जहां पे भी पढ़ रहे हो अच्छे से पढ़ो और आप बहुत अच्छी अच्छी रैंक के साथ सिलेक्शन हो, मेरा आशीर्वाद आपके भी साथ है, ठीक है। चलिए बच्चों मिलते हैं अगले सेशन में यार। गुड नाइट, खुदा हाफिज, बाकी शुभ रात्रि, शब्बा खैर, मिलते हैं अगली क्लास में।